आप नमोकार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक करना ना भूले आचारी श्री पुष्पदंत सागर जी महराज की अहिंसा परमो धर्म की कि कल क्या बताया था कि माइक दे सकते हो कि सोचके से लाएंगे अंसर में कोश्चन मार्क करोगे तो फिर कोश्चन बन जाएगा अभी आपको पॉजिटिव में डाउट है अब किस में डाउट प्यादा करना है हम यह नहीं बोल रहे हैं कि आप डाउट मत करो डाउट तो करोगे सुभाव है लेकिन गलत चीज पर डाउट करो सही चीज पर डाउट मत करी अच्छे विचार बनाओ अच्छी सोच बनाओ बुरी सोच पर डाउट करो अच्छी सोच पर डाउट मत करी भूल जाते हो अभी बताइए कि आप क्यों भूल जाते हो इस पर ही चर्चा करते हो आदे भूलता क्यों है कि मेमोरी कि क्यों भूल जाता है आदमी आप बताँ आप कोई भी चीज भूल के हो जाते हैं कारण बताईए कि दिमाग में बहुत ज्यादा विचारों होते हैं बहुत सारे विचार होते हैं तो उसमें से कुछ भूल जाते हैं कुछ भूलते हैं या बहुत कुछ भूल जाते हैं कल का पढ़ा आज भूल जाते हैं चलो यदि मैं आप से कहूं कि तीन दिन पहले चार दिन पहले आपने क्या खाया था याद रहेगा भूल जाओ एक-एक आइटम बता न तो सोचना पड़ेगा कि या क्या खाया था फिर सोचेगा रोटी खाई थी पराठा पता नहीं क्या खाया था चार दिन पहले कब भूल जाते हो क्यों भूलते हैं नाकार अतमख सोच यादा ऐसकी वज़े से भूल जाते कभी कभी कोईचीजें बिना डर के नहीं भूल जाते, ज़ी डर नहीं फिर भी भूल जाते क्यों बूलते हैं जो विशे उसके ऊपर जाता द्यान नहीं देते हैं, जो द्यान में रखना है उसके ऊपर जाता है और जो इसके ऊपर अपने चलो छोड़ दो, ऐसा हो जाता है कहां से आए? कहां से आए? 12 में और बताएं क्यों बुल जाते हैं? हुं जो है बिषयल एक्षिन रहता है जो हम सदत करते हैं इसको ध्यान नहीं देते तो बूल जाते हैं अगर कोई ध्यान में रख्ये वो चीज करे तो नहीं भूलते कि इसका मतलब पन ध्यान नहीं रखते किसी चीज जो important उसे देन देते जो नहीं important वो habit से हो जाता है का और बताएं सअधी गलत नहीं है और बताएं कि आप भूलते क्यों है अपना-पना सोच अपने अपने thinking हो सकती है बोले है कि आप क्यों भूल जाते हैं सबकी बज़े अलग-अलग हो शक्ति है हम किसी और बज़े से बूलते हैं वो किसी और बज़े से बूलता है क्यों बूलते हैं इत्ता तो याद रखो कि हम बूलते क्यों है कि ये भी बूल गए ये भी बूल गए कि हम बूलते क्यों है क्यों भूल जाते हैं अच्छा किसी भी चीज को याद रखना है तो क्या करें उल्टा करो अब मैंने पहले दिन क्या पढ़ाया कोई खड़ा हो के बता सकता है यह भूल गए अभी ज्यादा दिन नहीं हुए पाच्छे दिन हुए क्या बताया था बड़ जोर डालना पड़ेगा क्या बताया था यह बताया था एक दो बाते भाते हम भी उश्किल से बता पाऊगे इसा क्यों होता है इसा क्यों होता है दिमाख में पहले दिन सफल था और खुशी पर चर्चा होई था हुग और भूलता है आदमी इसलिए कि उस महत्वा देता नहीं, ज्यादा इंपोर्टन जिसको देना है वो ध्यान में रखता है, और जो महत्वा पूर्ण नहीं है, तो इसलिए भूल जाता है बहुत बड़ी और कोई बता सकता है, अपना सोच, बिचार, किसी को आ रहा हो हाँ, हाँ, बोलेगे, हम लोग निगेटिव जादा सोचते, पॉजिटिव कम सोचते, इसकी वज़े से बूल जाते नहीं, ये थोड़ा जादा अच्छा नहीं लगा, और कोई बता ये हाँ, बोलेगे, माइक का रहे, माइक लिए जिसमें खुशी जादा रहती है न, वो ध्यान मेरता है, खुशी, हमने तो ये सुना है कि खुशी नहीं, कोई अधी गाली दे तो जिन्दगी भर याद रहती है, और कोई प्रसंसा करे तो हम भूल जाते हैं, तो गाली में खुशी मिली के आपको, किसी ने अफमान किया त जीवन वर याद रहता है, तो उसमें अपमान में कोई सी खुशी मिल रही थी अपने के, जो मन में पक्का बैठता है, वो बुरा हो या अच्छा हो, वो ध्यान में रहता है, वो याद में रहता है, बाकी सब बूल जाते है, पक्का बैठता है याने, कोई incidence हो, कोई ऐसा, नहीं, पक्का बैठने का मतलब क्या है, बही होगे है न, भ्यान, गहाए किसी राइटर ने, किसी वी चीज को कम से कम, दस हजार बार दोहराओ, तो वो हमारी मेमोरी बन जाती है, खाना कितनी वार खा चुके है अपन, पैदा हुए जब से, घबराओ नहीं कि दस हजार तो यार, बहुत ज्यादा होते हैं, दस हजार से जादा वार तो अपन पानी पी चुके हैं, दस हजार से जादा वार तो अपन भोजन कर चुके हैं, दस हजार से जादा वार अपन नीद ले चुके हैं, ले चुके न, तो दस हजार वार आप उसको दोहराईए, तो दुनिया की कोई भी ताकत आपकी उस मेमोरी क नहीं कर पाएगा समझ में आरा तो इसको बोलिए जैसे अपन कई लोग भक्तामर पढ़ते हैं तो याद हो जाते काम भी करते रहते और पाठ भी चलता रहता है भूलते हो क्या चलो भक्तामर तो छोड़ो एस अब सेट लोग बैठे हैं यदि मंदिर में माला फेरते हैं और कोई बाजियो में जोर से पूजा करें तो डिस्टर्ब होता है कि यार मेरा मन नहीं लग रहा है माला फेर ने बड़ा डिस्टर्ब होता है कोई जोर से पूजा कर रहा है कोई जोर से स्वाध्याय कर रहा है कोई बात कर रहा है तो अपना ध्यान माला में जाता है या बहा जाता है क्यों वोली आज मंदिर मन नहीं लगा वोली क्यों नहीं लगा वोली बड़ा शोर था लेकिन जहां शोर है वहां मन नहीं लगेगा लेकिन जब दुकान में कस्टमर आपको नोट देता है तो दुकान में साइलेंट होता है कि शोर होता है तो नोट कम होते हैं गिनने कितनी भी बड़ी भीड हो कितनी सबजी मंडी में भी खड़े हो हर चीज में गलती हो जाएगी लेकिन नोट गिनने में गलती क्यों नहीं हो रही है और माला में disturb क्यों हो रहा है क्यों ऐसा क्यों माला में क्यों मन नहीं लगता माला में डिस्टर्बेंस क्यों होता है नोट गिनने में क्यों नहीं होता है क्या चंदुलाल उसका वहलो कम होती है पैसे को ज्यादा महत्व देते हैं हम लोग क्योंकि माला फिरते तो ऐसे सब चले जाते हैं क्या मतलब फाल तो नियम दे दिया फिर लिया कुछ होता होता तो है नहीं देखो यानि सब बातों से ये निरिना हुआ कि जो चीज हम महत्वून समझते हैं समझ में आना जिसको हम इंपॉर्टेंट देते हैं वो कभी नहीं भूलते हैं और जिसको महत्व तो नहीं देते हैं उसे हम जिसे उधारण आपने एक्जाम दियोंगे परिक्षा दियोंगी ये ना सबके बातों से यही तो डिसीजन आया है तो उधारण के शरूप आपने एक्जाम दिया आपको रॉल नंबर दिये जाते थे पहले अब क्या होता नहीं माल रॉल नंबर तो होता है रॉल नंबर होता है कि आपका रॉल नंबर ये है तो वो रोल नमबर एक्जाम के बाद याद रहता है क्या यदि मैं पूछूं कि आपका टेंथ में रोल नमबर क्या था वो याद रहता है क्या क्यों नहीं रहता कि हमारे लिए वो अनुपियोगी हो गया अब क्या जरूबत उसकी याद लखने की तो इसका मतलब है कि आदमी भूलता सुभाव से नहीं है समझी मैं आदा जो मेमोरी बोलते न अपनी लाउस होती नहीं है एक आदत नहीं है कि हम भूल गई एक आदत बन गई कोई आदत नहीं है ध्यान रखना ये भूलना और याद रखना ये दो दोनों चीजें हमारी मानसिक्ता पर डिपेंड किस पर डिपेंड हमारी मेंटिलिटी क्या है समझ में आ रहा ये कोई रोग नहीं है ये कोई बीमारी नहीं है कि मुझे मन नहीं लगता मैं भूल जाता हूँ मैं पढ़ाई में भूल जाता हूँ जो आप कल पढ़ा रहे हैं वो मैं आज भूल जाता हूँ ये कोई एक प्रकार की आदत नहीं है कि भूलना ही हमारी आदत है ये हमारी मानसिक्ता पर depend करता है कि हम किसे याद रखना चायते हैं और किसे भूलना चायते हैं तो जो उपियोगी है उसे हम याद रखते हैं, जो उपियोगी है उसे हम भूल जाते हैं अब आपको यह देखना है कि मेरे जीवन में उपियोगी चीजें क्या हैं किसी का गुस्सा याद रखना इतना इंपर्टेंट है महत पूर्ण है किसी की गाली याद रखना इतनी महत पूर्ण है बोलो फिर क्यों याद रखते हैं अपने आपनी आदत नहीं है यह हमने उसकी गाली को महत दिया है इसलिए याद अभी तुम लोगों ने बताया ना कि जिसको हम महत्पून समझेंगे इंपॉर्टेंट समझेंगे वो याद रहेगा अब आपको अच्छी वाते याद रहती है या बुरी वाते ज्याद रहती ह बोलिये क्यों में रहती है बुरी बाते याद क्योंकि मैं है बुरा हूं समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा सामने वाला बुरा नहीं है कौन बुरा है इसलिए मैंने का थो ना कि अपने आप से माफी मांगो कि मैंने उसकी बातों को याद रखा यानि आप उस गलत बातों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं अच्छी बातों पर ध्यान नहीं देते इसलिए अपने आप से कहना पूरी ताकत और इमानदारी से I am bad man कह सकते हैं या नहीं? भुला कहोगे तो good man बनोगे नहीं तो क्या होगा कि हम इस कमजोरी को भी अपनी अच्छा ही समझेंगे समझ में आ रहा? इस गलत बात को भी अपन गलत विचार रखते हैं गलत बातें याद रखते हैं उसके बाद भी यदि कोई आपको खराब बोल दे तो बुरा लगता है या नहीं लगता है? बोलो लगता है ना बुरा? वो बुरा क्यों लगता है जबकि सामने वाला सच बोल रहा है सच बोल रहा है की गलत बोल रहा है? सही बोल रहा है अब बुरा क्यों लगता है? क्योंकि मैं अच्छा होना नहीं चाहता हूँ इस जो दुफैर को मैंने किलासें पढ़ाई है उसका मूल उद्देश एक ही था कि मुझे कशायों से मुक्त होना है और अच्छा आदमी बनना है समझे में आ रहा अच्छा आदमी स्वयम से बनना या दूसरा कोई बनाएगा कि सामने वाला अच्छा होगा तो मैं अच्छा होगा यदि सामने वाला बुरा है तो मैं उसके साथ बुरा होना चाहिए मुझे या अच्छा होना चाहिए चाहिए तो छोड़ो हम अच्छे बनते हैं उस समय अब बुरे बनते हैं इसलिए आज आपको एक सूत्र याद रखना है कि मैं मेमोरी मेरी कभी खत्म नहीं होती है दिमाग तो हमेसे ही सही हुआ करता है लेकिन जिस चीज को हम महत्त देते हैं वो हमारी मेमोरी में रहता है और जिसको महत्त नहीं देते वो डिलिक्ट हो जाया करता है अब देखना ये है कि हम किन चीजों को महत तो देते हैं बुरी चीजों को या अच्छी चीजों को ये अपने को सोचना है यदि अच्छी चीजों को देंगे तो हमारे दिमाख में अच्छी चीजें रहेंगी बुरी चीज़ों को महत देंगे तो दिमाख में बुरी चीज रहेगी समझ में आ रहा है तो किन किन चीज़ों को महत देना है अब जैसे गुसा आया सामने वाले को उसने ऐसा बोला गुसे में इतना गंदा बोला इतना मेरा अपमान कर दिया अब तो मेरा बोलने कई मन नहीं कर रहा है आप जितना अपमान सोच रहे है उतना हुआ है क्या बोलिए हमारी बेजिती कर दी हमारी इंसल्ट हो गई हमारा तो साभिमान मिटा दिया हमारा तो सम्मान खत्म कर यह आप सोच रहे हैं इतना हुआ है हुआ है हुआ है इतना कि आप सो चार लोगों चार लोगों को तो पता ही नहीं है लेकिन दिमाग क्या सोच रहा है चार लोगों मेरी इज्जत खराब जबकि चार लोगों ने आपकी उस घटना को ध्यान से देखा ही नहीं लेकिन हमने दिमाग में क्या बना लिया हमारी इज्जत कतम होगे हमारी बेज्जती कर दी सही में होता या नहीं इसा दोलिया तो अब वो बाते दिमाग में रहेंगी या नहीं रहेंगी? अब वो बात यदी दिमाग में रहेंगी, तो कशाय पेदा होगी या नहीं होगी? होगी न? तो आप अपने मन से अपना संसार नहीं बना रहें? बोलिये, मालो, किसी ने आपको कुछ बूला और आपने भी उसको पलट के जवाब दे दिया, चलो आप गुस्से में तुमने बोला सामने वाले में बोला अब दूसरा पाइंट पे ध्यान देना पहला तो हो गया कि किसे महत्तो दे रहे हैं जिसे महत्तो दोगे वो हमेशा याद रहेगा और जिसे महत्तो नहीं दोगे वो भूल जाओगे अब किन चीज़, जीवन को सुखी बनाना है, आनन्द बनाना है, किन चीज़ों को महत्व देना है, और किन चीज़ों को महत्व नहीं देना है, ये decision आपको लेना है, दूसरी बात, मानलो सामने वाले ने आपके सामने बहुत गुसा किया, और आपने भी किया, अब आप जीत से क्या आपको रामनात कोविंद भारत रतन का एवार्ड देगा बोलो समाज में एक आदर्स पुरुषकार मिलेगा फूल माला डलेगी बोलो स्वागत होगा अरे मैं जीत गया मैं जीत गया ध्यान रखिये यदि ये दिमाख में ले आओ कि यदि मैं सामने वाले से जीत भी गया तो मैंने कौन सा बहुत बड़ा काम कर लिया और यदि मैं हार गया तो मेरा क्या चला गया विचार करिए कशायों से मुक्त होना है हम ध्यान रखना दूसरा सूत्र जो मैं दे रहा हूं आपको कि छोटी जीत को बड़ी सफलता समझो समझे में आ रहा है छोटी मोटी जीत है इनको जीत करके तुम्हें कौन सी बहुत और बड़ी सफलता मिल गई कौन सा बहुत बड़ा एवार्ट तुम को प्राप्थ होगा तुम अपनी दिवरानी से जीत गई जिठानी से जीत गई, सास से जीत गई, भाई से जीत गई, क्या मिलेगा बोलो, ओ लडाई भी कोई जमीन जा जात की ओ तो भी चल जाए बिचारों की लडाई है, समझे में आ रहा, बिचारों थोड़ा सा मन के खिलाब बोल दिया आप गरम हो गया, सामने वाला गरम हो गया, आप जीत गई मान लो, फिर क्या मिलेगा समाज में बड़ा सम्मान होगा, परिशन पर में माला डलेगी, जलूस निकलेगा, वो ले क्या हो, वो ले जिठानी से जीत गई है इसकी आरती उतारो, इसको फूल माला पहनाओ, इसको प्रमान पत्र दो, सम्मान पत्र मिलेगा तो उस लड़ाई को इतना महात्पून क्यों बना रहे थे सोची जब कुछ नहीं मिलना है, तो उस जीत से तुम्हें मिल क्या रहा है थोड़ी देर की, यह मान सिखता है है ध्यान रखना, यह ना आदत है, ना हमारा सुभाव है यह mentality है, समझ में आ रहा है, यदि आप उस समय यह विचार ले आओ, कि सामने वाला गुसा कर रहा है मुझे गाली दे रहा है, मिरा अकुमान कर रहा है, चलो बदले में मैं इसको कुछ कर भी दूँ तो मेरा कौन सा बहुत बड़ा सम्मान हो जाएगा ऐसी ही सोच पारसनात कमट के सामने लगा रहे थे यदि वो चाहेते तो उटको, दो लगाते कमट को तो एक तरफ बैठ जाता लेकिन उन्होंने कहा, इसको जीतने से मुझे मिलेगा क्या और यदि मैंने इसकी जगए अपने मानशिकता को जीत लिया तो मुझे मोक्ष की प्राप्ती होगी, कल्यान की प्राप्ती मोक्ष माने क्या, आप काऊगी हमें मोक्ष फोक्ष तो होना नहीं मोक्ष माने आनंद, है न, जब आप यह सोच लेंगे कि उसकी जीत से मुझे क्या मिलेगा, कर लेने दोसको आपको करेंट में आनंद प्राप्त होगा समझ में आ रहा, आपको खुशी मिलेगी, आप कशायों से मुक्त होने लगेंगे, तो छोटी जीत को बड़ी शफलता मत समझे, और हम सारी जिंदगी छोटी जीत को बड़ी सफलता समझते हैं, पिर जाके बताएंगे, अरे मैंने भी ऐसा जवाब दिया, मू तोड़ जाना उस से, अरे तो क्या हो रहा इस से, उत्तर बन भी जाता, तो जिससे बता रहे हो कों सा तुम्हे माला पहनाता, नई बना तो कों सा तुम पे हस रहा है, ध्यान लखना, विस सारी छीज़े हैं, हमारी मानसिक्ता कैसी है, विचार करे, मान लो आप सोचो की आपको दल है एक गदे ने आपको लाctive मारती है अब क्या कर सूदू दो लात तुम भी मारोंगे को हम जीत गए और घरार गया है कि मारोंगे क्या करूंगे है एस नहीं गदा को पचास गाली दोगी उसने लात मारी यह पंजुबान से यह है ना समझ में आ रहा तो गधे को पलट के गधे को जो लात मारेगा वो क्या कहलाएगा नहीं मैं नहीं बोलू को क्या कहलाएगा यदि सामने वाला गाली दिर अपमान कर रहा पलट के हमने उसका अपमान कर दिया तो बोलो महान कौन होगा कि दोनों ही क्या कहलाएंगे क्या कहलाएंगे कुट्टे ने काटा अब पलटके तुम उसको काट लोगे कि कुट्टा मैं भी तुझे काट हूं तुने मुझे क्यों काटा है नहीं काटते ना समझ में आ रहा क्या सोच के छोड़ देते हैं जानवर क्या करें काट लिया तो का गर में क्यों नहीं रखते हो परिवार में इतनी सम्ता माव क्यों नहीं रखते हो मित्रों के बीच क्यों नहीं रखते हो रिलेशन में क्यों नहीं रखते हो समझ में आ रहा है आप एक बाद उता है छमा कौन करेगा दो लोग लड़ रहे हैं छमा कौन करेगा कौन करेंगा च्छमा कौन करेंगा दो से जगड़ा हो रहा है अपना दो से अपनी लड़ाई हो रही सामने वाले हो मैं लड़ रहा हूं चमा को मैंने का चमा करो चमा कौन करेगा बुलो खुद करेंगे नहीं चमा कौन करेगा हां बुलो इसका और दूसरा शब्द लेके आओ सही है और दूसरा सब्द बहुत राइट बिलकुल सही जो समझदार होगा वो चमा करेगा अब दो लड़ रहे हैं अब दोनों में चमा कौन करेगा जो समझदार होगा और जगड़ा कौन करेगा जो ना समझदार होगा अपना नाम किस में लिखाना है समझदारों में या ना समझदारों में किसमें लिखाना है कशायों को जीतना है करोद को जीतना है मान को जीतना है माया को जीतना है अपना नाम आपको किसमें लिखाना है समझदार में या ना समझदारों में इस दिमाख में लाना जब जगड़ा हो विवाद हो विचार खराब हो तो एक चीज क्याद रखना कि यदि वो अपने भाव खराब कर रहा है मुझे सांत रहना है आप बताइए पारसनाथ समझदार या कमट समझदार इतने समझदार बन जाओ कि तुम्हारे सामने वाला ना समझ भी एक दिन क्या बन जाए तो कमट को समझदार बना दिया ना पारसनाथ ने अपनी समझ से वो कुछ बोले ही नहीं कमट को फिर रिलाइस करना पड़ा है चरणों में जुका रोया पश्या ताप किया समझ में आ तुरंट नहीं मिलता समझदारी का पल ना समझों को तो तुरंट मिलता है एक चाटा मारा उसने पगड़के दो लगा दिये तुरंट करेंट एकाउंट खतम खेल लेकिन इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आता समझ में आ रहा कितने पाइंट बताए मैंने पहला बताया मेम हमारे दिमाग से कभी डिलिट नहीं होगा दूसरी बात क्या बतलाई चोटी जीत को बड़ी सफलता मस समझेए दोनों बेहने लड़ जाएं एक जीत जाए तो कोई बहुत बड़ी सफलता मिलने वाली नहीं है बड़ी लड़ाई लड़ो समझ में आ रहा कि चोटी मोटी ल कोज होती है दिनवर में कैसी लड़ाई लड़ना है बड़ी लड़ाई बड़ी लड़ाई क्या मतलब कि अब बिलकुल डंडा उठा ले तुम घर में कितनी भी लड़ाई लड़ो वो चोटी ही कहलाएगी वो बड़ी कहलाने वाली नहीं है बड़ी लड़ाई लड़ना है राने लक्षमी वाई बनो अंग्रेजों को देश से वाहर खदेडो तो उनकी प्रितमा पर फूल की माला चड़ती है घर के लोगों को खदेड दोगे कोई फूल की माला चड़ने वाली नहीं है तो ये एनरजी हम घर में बरवात क्यों करते अपनों के वीच बरवात क्यों करते बड़ी लड़ाईयां लड़ो और ध्यान रखना सबसे बड़ी लड़ाई कोई होती है तो दूसरों से नहीं अपने बिचारों से लड़ो ये सबसे बड़ी लड़ाई हुआ करती है अपने असुब विचारों से जगडा करो, अपनी कलशित भावनाओं से जगडा करो, अपने पापों से जगडा करो, अपनी गंदी आदतों से जगडा करो, तो आप बड़ी लड़ाई लड़ने वाले कहलाएंगे, आप दूसरे से मत लड़िये, एक बात और याद रखिये, सामने वाला व्यक्ति यदि कोई गल्ती करता है तो हमारी सबसे गंदी आदत है कि हम उस व्यक्ति को गलत बोलते हैं समझ में आ रहा? क्या बोलते हैं? वो गलत आदमी, वैड मैन, अच्छा नहीं है उस पे विश्वास मत करो वो गंदा आदमी है अब बताईए, आपको क्या देखना चाहिए? अच्छा है उसमें है यह नहीं? क्या देखना चाहिए? दिवाक लगाओ एक आदमी के अंदर गलत चीज है तो आप उसमें क्या देख रहे हैं? दो चीज हैं एक आदमी है और एक उसके अंदर गलत आदत है तो आप आदत देखते हैं या आदमी को देखते हैं? आदमी को देखते हो आदत नहीं देखते हो क्योंकि वो आदत हमारे अंदर भी है नहीं है? गुस्ता करने की, चिल्लाने की, जुझलाने की वो आदत क्या मेरे अंदर नहीं है ध्यान रखना आदमी गलत है या उसकी आदत गलत है क्या गलत है वही आदमी गलत क्यों कहला रहा है गलत बिवहार से समझ में आ रहा तो उसका बिवहार गलत है कि ब्यत्ती गलत है लेकिन हम नफरत किस से करते है अपन रावण जलाते दसेरा पे कि रावण के कर्म जलाते जो रावण जला रहा है न वो कोई राम नहीं है समझे में आ रहा दसेरा पे यहां जलता है जलाना नहीं चाहिए जलता है तो ठीक है जेन लोग तो नहीं जलाते आप एक बात बताए जो रावण को जला रहा है है ना क्या वो राम है बोलिए नहीं है ना तो फिर रावण जलाने का अधिकार किसको राम तो कोई भी नहीं कोई भी नहीं है राम समझ में आ रहा तो क्या जलाना था रावण जलाना था या उसके जो कर्म मेरे अंदर है उसे जलाना था बोलिए भीतर का अपना रामण जलाना था लेकिन आज रामण कौन जला रहा है जो खुद रामण है वो रामण को जला रहा है समझ में आ रहा की नहीं आ रहा तो गड़वड चल रहा है ना मामला व्यक्ति को मत देखो व्यक्तित तो देखो समझ में आ रहा यदि किसी ने मालो आपके घर में आपके बच्ची ने गलत काम कर दिया तो आप बच्ची से नफरत क्यों करते हो किस से नफरत करना है जिस से बच्चा गलत कहला रहा है समझ में आ रहा कारियों से नफरत करना है तो हम क्या करते हैं उसके काम के वहाने हम व्यक्ति से नफरत करने लगते हैं इसलिए उसको जब जब देखो कशाय पैदा होने लगती है गुसा आने लगता है उससे द्वेस पैदा होने लगता है जब कि हमको व्यक्ति को बहुती तो केते ना मेरे पाससे कोई लोगा अरे महराज के चरणों में नेता आते हैं। वह तो दारू पीते हैं वह तो नॉन्वेज खाते हैं। उनको आशिर्वात क्यों देते हैं। अब बताई यह देना चाहिए या नहीन कि कि वूछ लुरू है कै कि твор 200 एंति मालो नहीं भी सुधारा तो देना चाहिए कि नहीं समाज में प्रस्ण उठते हैं एक नेता आया शरह भी है गलत चीज करता है महराज उसे पिछी लगा देते हैं महराज उसकी प्रसंसा कर देते हैं अब यह करना चाहिए या नहीं नहीं करना चाहिए देखो मेरे डर से मत बोलो जो तुम्हारा दिल बोल रहा है कि महराज की मुँपे कैसे बोल रहे हैं जो है तो है करन देना चाहिए या नहीं देना चाहिए भले वो त्याग भी ना करे तो भी आशिर्वाद देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए क्यों नहीं पक्का मालों में नहीं सुदरेगा अब देना चाहिए कि नहीं क्यों क्यों कि जो लोग विरोद कर रहे हैं न वो व्यक्ति को देख रहे हैं और हम आशिरवाद दे रहे हैं तो व्यक्ति को तो आशिरवाद ही दूँगा समझ में आ रहा उसकी बुराई को आशिरवात कभी भी प्रदान नहीं किया जाएगा ध्यान रखना बुराईयों को आशिरवात नहीं मिलता है व्यक्ति को आप बताए आपका बेटा मालो शराबी है शराब पीता है गंदे काम करता है तो बताओ उसको खाना दोगे या नहीं क्यों दे रहे वो तो खराब है न क्यों दे रहे एक खाना आप खाना क्यों दे रहे आपके घर का लड़का बिगड़ा है गलत काम कर रहा है शराब पी रहा है गलत चीज नॉन वेज खा रहा है गलत काम कर रहा है, चोरी कर रहा है, चपाटी कर रहा है, साम को घर लोटेगा, आप खाना दोगे या नहीं दोगे चलो, तुम तो छोड़ो, मालो ऐसे भरष्ट लोगों को जेल में बंद कर दिया, आतंगवादी जो देश को बरवात करते हैं, तो जिसको सजा मिली है, जिसको जेल के अंदर बंद कर दिया है, उसको खाना दिया जाएगा या नहीं, क्यों, वो तो गलत है न, तो मारे देश प्रष्ट लिए उसने, भंपटके आतंगवादी बंद है, खाना क्यों दे रह ये, बलो, तो उसके जीने के लिए, क्यों जिन्दा रखना, मरने दो न, उसको, गलत आदमी है ये, क्यों जिन्दा रखना, मर जाने दो, यदी मर जाने दो कहोगे, तो ध्यान रखना, आप बड़े पापी हैं फिर आप जीओ और जीने दो नहीं चला सकते महावीर ने ये थोड़ी कहा है कि अच्छे लोगों को जीने दो बुरों को मारो ये थोड़ी बोला ये बोला है क्या जीओ और जीने दो का अर्थ क्या है उसमें कंडिशन लगाई है कि अच्छे लोगों को ज शराबी जुवारी आएंगे हमारी, एक बात बताईए, ये प्रवचन किन के लिए है, सुधरों के लिए या बिगडों के लिए, अब एक बात, जो कुछ नहीं करता, उसे प्रवचन दे कि क्या करूंगा मैं, एक डॉक्टर, दुका, अपना मेडिकल लेके बैठा है, होगा इलाज, नहीं होगा न, आप कितने भी बड़े अहिंसक हो, आप कितने भी बड़े जेंधरम को पूझने वाले हो, कितने भी करूंगा वाले हो, यदि आप डॉक्टर है, और आपके घर में, यदि पाप करने वाला घायल होके आया है अस्पताल में, इलाज करोगे य फिर पाफ कमाई रहा हुँ हूं हम है जान रखना तू चीजों गए एक व्यक्ति और एक उसकी आद्थे उसके कर्म नफरत किसे करना है किसे करना है आद तों से समझ में आरा है व्यक्ति से नहीं लेकिन हम जिंदगी वर किसे नफरत कर अरे वो बहुत बेकार है मैं तो उसके मुई नहीं लगता हूँ उससे तो बोलना पसंद नहीं करता हूँ इतना थर्ड किलास आदमी थर्ड किलास है या आद्तें थर्ड किलास है बोलिये आदते हैं तो आदमी से नफरत क्यों बोलिये आप क्यों बोल चाल बंद कर देते हैं घर में थोड़ी सी बात हो गई हम नहीं बोलते हैं उमु कर लिया उसने उम कर लिया यह नफरत आदमी से हो रही है आदमी से हो रही है ना आदमी से मत करिए ध्यान लखना जब पुरुरवा भील मांस खाता तो न तो मुनी महराज उसके पास महाराज को मानसारी के पास जाना चाहिए या नहीं नहीं जाना चाहिए तो मुनी महाराज तो पुर्रवा भील के पास गए थे कि तू मानस का त्याग कर यदि महाराज नहीं जाएंगे तो त्याग के सब जाना चाहिए तुमने तो कहा नहीं जाना चाहिए मानसारी के पास तो बो मुनी महराज सेर जंगल में हिरन को खा रहा था तो मुनी महराज को सेर के पास जाना चाहिए कि नहीं तुमने तो मना किया बलो गए ना मुनी गए उसको का कि तू एक काम कर मांस का त्याग कर उस भीलने कहा मैं मांस का त्याग नहीं कर सकता मैं जंगल में रह रहा हूँ तो मुनी महराज ने का पर एक काम कर कवे के मांस का त्याग कर दे बाकी मांस तू जानना कवे का मांस जीवन में कभी मत खाना अब बताइए क्या मुनी महराज ने इंडारेक्ट और मांस खाने की इजाज़त दी या नहीं दी देख सोचे बिचार कवे का छोड़ दे बाकी समझे में आ रहा कि नहीं तो महराज ने गलत काम किया कि साई किया भलो जबकि कवे का वो कभी खाता ही नहीं था अवैसे नियम से क्या मतलब कभी नहीं खाता था कवे का मांस कौन खाता समझ में आ रहा तो भील ने कवे का मांस कभी खाया ही नहीं उसने का क्या महराज कवे का तो मैंने आज तक जिन्दगी में खाई नहीं क्या होता है कौवे का मांस अब उसको आगे जाके कहानी आपको मालूम है बीमार हो गया अब बैद्यों ने कहा ये तभी ठीक होगा जब कौवे का मांस खाएगा समझ में आया, अब उस भील ने क्या खा कि यार ये तो महराज ने त्याग कराया था जिंदगी बार तो मांस खाते रहा उसको कवे के मांस से कोई घ्रणा भी नहीं थी लेकिन मन में क्या आया कि यार खाना नहीं है तो मैंने त्याग किया है कवे का मांस बैदने का नहीं खाएगा तो मर जाएगा, तो बोले कि क्या करूं, खाऊं कि नहीं खाऊं आप लोग तो कहतें न कि बीमारी की जोट, बाहर की जोट, तकलीप की जोट रखते हो ना, उसने कहा नहीं भाई, अब मर ना, बोले मर जाऊं लेकिन खाऊं, जोट नहीं चलेगी आपके हाँ तो छूट चलती है ना समझे महारा यदी वो भील ये नियम लेता कि महराज में कवे कमांस नहीं खाऊंगा लेकिन कोई बीमारी होगी कष्ट होगा तो छूट दे रहे हैं क्या मुझे जिसे तुम लोग मेरे से मांगते हैं किसी विर में बैठेंगे तबियत तो त्याग नहीं खाऊंगा कवे कमांस अब अंतिम समय आ गया मरने का जब मरने का समय आया वोले खाले सारे बैठ दे खाले कवे कमांस ठीक हो जाएगा लेकिन उसने कहा एक बार बताओ क्या कवे कमांस खाने से मैं अमर हो जाऊंगा फिर कभी नहीं मरूंगा बैठ्दों ने कहा नहीं मरना तो होगा थोड़ी सी आयू बढ़ सकती है तो वोले थोड़ी सी आयू बढ़ाने के लिए मैं प्रतिग्या कैसे छोड़ दूँ मैं प्रतिग्या निवाहूंगा और उसने बैद्यों से कहा जब मैं मर ही रहा हूँ और जब मरना ने और दो चार साल नहीं मर करूंगा तो क्या कर लूंगा कोवे का मानस का के उसने का ठीक है जब मरने इनिस्चित है जब मैं मरही रहा हूं सभी मानस का त्याब करता हूं और वय भी छोविशमाती ठंकर भगवान महावीर बन जाता है महावीर स्वामी भील की परयाय में महानसहारी थे समझ में आ रहा है अब उन मुनी को महानसहारी के पास जाना चाहिए या नहीं कि अभी तो तुम मना कर वह थे कि नहीं जाना चाहिए है सरावियों को पास बिठाना चाहिए या नहीं बोलो फटा फट नहीं बिठाओगे तो भर कहां बैठेगा हो जाके वहीं बैठेगा न जहां बैठना चाहिए तो क्या गलत लोगों की साथ हमें नहीं रहना चाहिए बोलिए रहना चाहिए लेकिन उस समय इतनी ताकत रखना चाहिए कि उसकी बुराई मुझ में ना आए मेरी अच्छाई उसमें चली जाए समझ में आ रहा उसकी बुराई मुझ में नहीं आना चाहिए ऐसा हो सकता है कि मैं अधी शरावियों के बीच बैठा हूं तो मेरी अच्छाई उस तक जाएगी या उनकी बुराई मुझे तक आएगी कि चार सरावी मैं अभी को लिया यार अपन भी थोड़ा सा एसा हो सकता है क्या क्योंकि अभी तक तो अपन ने यही सुना है ना कि जैसों की संगती वैसी मती अब मैं चारों तरफ सरावी बिठा लूँ तो मेरी मती काई की होगी है हो शकता उनकी महराज बनने की हो जाए मेरी पीने की हो जाए ऐसा हो सकता है क्या नहीं हो सकता है ध्यान रखना चंदन के पेड़ में हजारों सर्फ लिप्टे होते हैं लेकिन चंदन इतना महान होता है वो जहरीला नहीं होता है वह सापों को सुगंधित कर दिया करता है समझ में आ रहा है लेकिन ये महानता ऐसे नहीं आ जाएगी तो जगडालू बेक्ती के साथ रहना चाहिए कि नहीं कि आई एम सेपरेट सेपरेट तुम अला हम इस कलाय में नहीं जी सकते हम तुम्हारे साथ नहीं रह सकते अरे जब आप महान हैं तो उसका नेचर बदलो समझ समझ में आ रहा है आप क्यों से भागते हैं जिम्मेदारियों से दूर समझ में आ रहा है उसको चैन्ज करने का प्रयास करें तो किसे नफरत करना है व्यक्ती से या उसकी आदतों से किसे नफरत करना है और आतों से नफरत तब करना जब आदत तुम में ना है नहीं पचला तुम में ही वो यादत है उससे नफरत कर रहे हो, समझ में आ रहा है, किलियर हो रहे हैं, दो-चार बाते मैंने बताई, पाँच बजने को जा रहे हैं, पहली बात कौन सी बताई, कि हम भूलते क्यों हैं, कौन सी चीजें भूल जाते हैं, जिसको हम महत्त नहीं देते हैं, महत्तें बिगाडते हैं, ऐसी चीजों को महत्त नहीं दूँगा, अच्छी चीजों को महत्त दूँगा, दूसरा पाएंट, छोटी जीत को बड़ी सफलता मत समझिये, किसी का अपमान कर से, किसी से लड़ जगड के, किसी को जवाब दे करके, हम बहुत बड़ी जीत हासिल नहीं कर सकते हैं, यदि लड़ना हैं, अपनी बुराईयों से लड़ो, अपने विचारों से लड़ो, अपनी कशायों से लड़ो, तो आप सफल, इक कशायों से लड़ना बड़ी सफलता है, और आदमी से लड़ना कोई सफलता नहीं हुआ करती है, तीसरी बात जो मैंने आ आपसे बताएं कि व्यक्ति से नफरत मत करिये किसे व्यक्तित से तो बुरे आदमी आपके पास आएं, उनको फटकार के भगा के दुतकार के क्या आप अच्छे कहलाईंगे बोलिये नहीं कहलाईंगे ना तो गलत आदमी को भी अपने पास रखके उसे सही बनाने का प्रयास करिए आप गलत मत बनिये समझ में आ रहा है दो-तीन बाते मैंने बतलाई है कशायों को भी जीतना है तो हमको बस यह दो-तीन बातें अपने दिमाग में रखना है कोई यह आदत नहीं है कि हम भूलने लगे हैं हमारी आदत भूलने की है आदत भूलने की नहीं है हम महत तो नहीं दे रहे हैं इसलिए भूल रहे हैं आप से एक में बात बताता हूँ आज एक प्रियोग करना घर जाके समझ में आ रहा एक प्रियोग करना कि आज अपनी आत्मा को यह बोलना order करना कि तुझे चार बजे उठना है समझ में आ रहा क्या कहके सोना कितने बजे उठते हो नहीं उठते कितने बजे हो नहीं जो जितने बजे उठता उससे एक घंटे पहले समझ में आ रहा क्या बोलके सोना तुझे चार बजे उठना है भ्यान रखिद, बिल्कुर कोई अलारम की जरूवत नहीं, कोई घड़ी की जरूवत नहीं आप ये कहके बस सो जाओ जब सोने लगो, तुझे कल जल्ली चार बजे उठना है, मैं भी स्वाई आप आश्चर करेंगे चार बजे आप की नीन अपने आप खुल जाएगी अपने आप खुलेगी भले आप फिर सो जाओ है ना, अलारम तो लगा हुई मैं, जरूवत ही नहीं है भले आप खुद सो जाओ, दुबारा सो जाओ लेकिन एक बार जटका जरूर लगेगा, क्यों लगेगा क्योंकि अपने दिमाग में अपने मस्तिष्क में अपनी मानसिक्ता में आपने चार वजे उठने को महत्पूर्ण बना लिया है इंपॉर्टेंट बना लिया इसलिए ये आत्मा चार वजे तुझे जरूर उठाएगी ये तुमारा आलश है कि तुम फिर आँख लगा के सो जाओ लेकिन चार वजे के आसपास नींद जरूर तूटेगी ये प्रियोग आप कल करके देखना कि मुझे टाइम दे देना अपनी आत्मा को इतने वजे उठना है फिर कल मुझे बताना नींद खुली या नहीं चाहे आप बारा वजे भी सो एक वजे भी सो यदि कह दिया चार वजे उठना है पावर के साथ अपने आप नींद खुलेगी इसका मतलब है हमारी जिन्दगी, हमारी मेमोरी हमारे आर्डर से चलती है जैसा हम आर्डर देंगे जीवन वैसा बनेगा नहीं करते है तो साम को भूख लगते है और जब करते हो तो आर्डर दे दिया ना कि नहीं एक टाइम ही खाना है अब भूख नहीं लगेगी आपको समझ में आ रहा और यदि नियम आपने आर्डर महीं किया भूख लगेगी दसवार लगेगी आपको भूख समझ में आ रहा है किलियर हुआ आर्डर देना सीखें बच्चों को नहीं देवरानी को नहीं परिवार को नहीं देवर को नहीं किसको आर्डर देना सीखें अपने आपको आर्डर दीजिए तुमको ये करना ही है मैं गारंटी लेता हूँ धीरे धीरे जीवन तुम्हारा बदलना प्रारंब हो जाएगा दूसरों को जितने पावर से आडर देते हो उतने अपने आपको आडर दीजिए याज तुझे गुसा नहीं करना चाहे तु कुछ भी कर ले गुसा नहीं आना चाहिए इतना पावर से यदी बोल दिया आपको गुसा नहीं आएगा समझ में आया के लिए भूई बाद जिनवार्णी के ग्यान से सुझे लोका लो सोवार्णी मस्तक धरूं शदा देत हों दो ये जिनवार्णी भारती तो ही जपों दिन रेन जो तीर आशर ना गहे सोपा भी सुझे नवार्णी का बदी के रंग मस्ताने हो गए बजे चम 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 बजे चम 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 आतों की दी कर लेड़े आरे सुकर बजे चम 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 जम आजे मुखी रो आजे मुखी रो आतों में पीपगले के आरे की करो गुरू दर्शनी को मिशाला वाजे चंप चंप लंगुश आजे बुद्दू आजे बुदू आजे बुदू आगों में दी बगदे के आरकी करो फ्रूमें अपती के शाधा सबसाने ने, लोमा है आजे नारकी वाव कि अभी दिमंगर आरशी पीजे अंज परमें गज बज शुपीजे पहली आरशी फिरी जिंद राजा अब दिपार उतार पिखारा कि दिनी एलबा ते आरशी करूं आरशी करूं हाथ पों में दिप लेके आरशी करूं हाथ पों में दिप लेके आरशी करूं ये भक्ति जो है भवो उसे पार कराने वादी है और जिन जिनकों भवो उसे पार होना है जर दोनों हाद उपर उठाईए मैंने जोती तेरी जलाई है दुनिया के तनकाई मैंने जोती तेरी जलाई है जारी दुनिया देकर आई मेरे मन में तुं है मता ओपारक जुपेगे वाया जागे सुपिकर, तो बाते हूंगे। पाजे हूंगी दूँ, पाजे हूंगी दूँ, उपाजे हूंग्यू, आते हूंगेती, पकले के हरजी करूँ पीर बजने, रिपाया, पीर बजने, ठीर बजने ने बाया, बीर बजना जरा सो, जरा सो, जरा सो के नुआ बारो माने लगु बीर बजने रासों पेनों बारों मान दतों बेर बजने ओ तुसरी आरती सीत जिकेरी सुमिनाने करत मिए बख बेरी इस दियारती पूरे मुझी मुझा जैने मैंने तुर आदे गंदू हातों में दिख लेके हार दी कर दू जैने में दू जैने में दू जैने में दू तर्शन देखत पाफ पलाया पाच पियारत साथ तिहारी कुंती पिनाशन सिविरति कारी इसलिए बाबा है आरति करूँ हाथो मैं थी कखले कि हार्ट कारा पिसी प्यरत たफ्रीकार पिसी बीरे पाप आतों मैं थी जी कखले को लुए जय चात जरू के उन बाबा अदे उन आपड़ी काराण आव वोली दिवबयेश हायू, हातो हमेशिए अभार्श εκियाओ। जया जो में कि तच्क मर्नेश्श्ति भगवान की। जया भुलनी ह्तवरा कौरवरेशत गुर्देशन की,Sthron! जया भोली देसे मुरा पिता पालव कि विल्यकृ लेडार, आरती उतारो, आरती उतारो, आरती उतारो, आरती उतारो, आरती उतारो, आरती उतारो, आरती उतारो तरीक आर्थी इंकारू मातागो भीवाई के दाएं वीतापी कम जबिंगे राज दुलारें रंबे हो दम तरीकां कि आज तारी आर्थी इंकारू बोलकुता कर्दी महादाज आज तारी आर्थी इंकारू कि आर्थी इंकारू तारी इंकारू बोलकुता कर्दी महादाज आज तारी इंकारू कि आर्थी इंकारू बोलकुता कर्दी कम फॉर्टा बोलकुता कि आर्थी इंकारू व्यादान व्यूर्सरी इंकारू अजिता आज तारी इंकारू लें आपने माज़ इनके आपने आपने तो तो नुद गई ने, पेल नो पतंको गुड़ गई ने, सप्सूत सभिला मड्री नापने विलाने, सभिल मड्री नापने विलाने, ने रुचे रोल माझे वुचा, चलिए. पमजी दीदी. हाती लीदी सांस, तो देख've. खल्का महसूस करें. सांथ मैसूस करे उदासी नहीं प्रशन्यता मैसूस करे आनंद मैसूस करे और ठाउपार इसमित मुस्कान रखे जिसे भगवान की तुदिवा मुस्काती मैं खुश्मू मैं आनंदित हो मैं खुश्म्न चित्त पंच नमस्कान रखे आनंदू मुले नम आज पुपा आप नहीं सिंकें नामो तिखना आड़ एक सर्में हाथ नीची दीने दीने नीची कम से नहीं पढ़ते हैं नामो आड़ एक स्कार्च परेंगे शोल्ड़तो नमायनी आड़ एक साड़ हैं आयरिया भुलो रिशब देव भागी भुलो महावीर भगवान की भुलो चवबेस तिधंकर भगवान की इस्तापित करिए ओम्रीम सीमर मस्याव शानमा जिन प्रतिमा इस्तापनम करो मीश्वाहाई प्रयंतम चत्रवीं सतिधंकर काय के लिए आये तुम लोग बादि कोन बजाएगा काल जन्तम रषादी महावीर सामी प्रयंतम चत्रवें सतिधंकर परमदेः माध्यान माध्यें चन्तुदी पिभरत्षे त्रेयारि खंडे महारत देशे महाराज प्रत्रमा से शुक्ल बक्षे त्रेयो दशे शुग्ध्य द्वादसे शुग्दने वुझे रभी वार वास्रे मुनी आरिकाश्रा बक्षाविका नाम शेकल गरं छे आलतं जलाविशेकं करो मिश्वाहा जलाविशेकं करो मिश्वाहा दीनाविशेकं ओटके चन्तली ना थे कैचर शुगीम्ग सुदु रुटे सशांत मरीजया जलिंग शेंग सब्सोदों सुदु सुप्रभार बाट चलां सुच परेविश दिंच माना संपधियंत्री मचीप्र समीह प्राइव कुष स्रीं क्रीम पुआ हुँ हम आउन के शितर पंगर घृट करोंकट जला है angan कर तुरेक का शेकर का शितर क्रोंक बाद कम शितर कर बानकर के भेक जुट के एगली करोंक लाद ना लुट लाद करोंक जला में दोपने हो शुगंदित कलस अवसिंचित जिनाए जलादी अरगम नवामिती श्री वीत्रागाई नमहा ओम नमो अरहते भगवते श्रीमते पार्श्वती तंकराई द्वादस्गाण परिवेष्टताई शुकलत ध्यान पवित्राई सर्वग्याई स्वयम्मुवे शिध्धाई बुद्धाई परमात्मने परम्शुकाई ते लोक मही व्यापताई अननत संसार चक्र पलिमर्धनाए अनन्त दर्सनाय, अनन्त ग्यानाय, अनन्त सुखाय, अनन्त वीरियाय, सिद्धाय, बुद्धाय, ति लोग वशंक्राय, सत्त ग्यानाय, सत्त प्रम्मने धर्णे इन पडा मंदल मंदिताय, रिशियारीका स्रावक स्राविका प्रमक्चत्रोप शंगोप शर्ग विनासनाय, भाटी कर मिनाशनाए अगाती कर मिनासनाए अपभाय असमाक मुर्टयों एंटरी कावां ऋक्रोदं अगनें शर्व शतहुंचर बतिवेंद शर्व विगिन मि शश्रव भयां सर्व राज भया, सर्व चोर भया, सर्व दुष्ट भया, सर्व अम्रिक भया, सर्व आत्म भया, सर्व मंत्रं, सर्व शूल रोगं, सर्व छै रोगं, सर्व कुष्ट रोगं, सर्व क्रूर रोगं, सर्व नर मारी, सर्व गश मारी, सर्व अश मारी, सर्व गो मारी, सर्व मह ऄड़ एंगैंट की श arguments भाजिक्व compl estuvकंगी सलस्टेवन के श्रभी हो नी श्रत भी Ojimu ग्लीट नाय मेंगैंट संसर्व षार हो दूप ने अझे भितन वगता्प div सर्व दुरु भगत्वम ओम शुदर्सन महराच्यक विक्रमति जो वलशोर वीर शान्तिम् सर्व जनानननम सर्व अभ्यानननम सर्व गोपुलानननम सर्व ग्राम नगर खेत करवट मटम पत्तन दोन्मक संभाहनननम सर्व लोकानननम शर्व दीशानननम सर्यजमानननम मं सर्व सारिदिक आदिक दुखम हन हन देदे पचपचे पाचे कुटकुट सीग्रम सीग्रम कुरु कुरु शर्व श्मानाई हूं पथ यसुगं प्रीश लोके सुव्यादिवसन वर्जितं अभयं छे मारोग्यं सस्तिरस्तु विधियते शिवमस्तु कुल गौत्रम धनधान्यं सदास्तु चन्द प्रहवांस पूज मल्ली प्रहदान पुस्दन सीतलम निशवरितने मिनात पार्षनाति तिभ्यो नमो नमा ओम न जेना से सदोस्कल में शाय दिव्यते जो मूरतै श्री शान्तिनाथाय शान्ति कराय सर्व पावप्रनासनाय सर्व भिगनब विनासनाय सर्व रोग अपमरत्य विनासनाय सर्व पराकर्च दोपद्रव विनासनाय सर्व चाम डामर विनासनाय ओम नाम भीम रूम रा अस्या रहां नम्हा सरव शान तिन कुरु कुरु बसट स्वाह संपुजी काण अंप्रदीबाल्य काणा धिषिक सामांत हो इन राष्ट स्पुरसाथ क्ष़ो चुशां नांट ज़लो चुशां जिन भगवाग्वान जीने जरो पुशाम जिन संसार महाधिक सादर में कभी होते था आयाओ संसार पुखो के आशेंगों मैं शाम कि आराज के दाव उतके जिदंतन दिल को शिप्षेचर सुपी पुश्भू को खलारिकर दरंदर गालि रवाकुन जिन्जने मिनादि माद स्वादी मीरान चत्रविंशत तेसंकर सांति धारा अविसिंचित जिनाय जलादी अर्गम निर्पामिती देखिए दो तीन में ओम्रीन मंगल आरती अवतरणम करो मी चली बईयाँ कमालो रे पुने बादी कल्चा दालो कमालो रे पुने बादी कल्चा दालो रे ओ कल्चा दालो कमालो रे पुने बादी कल्चा दालो रे पुने बादी कल्राद्री बदम रे पुने बादी सामने देखें और देखिए साले बाले खायी घड़ी हो जाए जाहीजे ये भी म्डी अपराशा है इन तख कर जाओन हे शिरियो शील आओ और चाओ आओ अदेको मुझे पूलक सागर जिकी दाले जलो आपको अच्छे बनना इक मोदेव से संशकार देना आज ने रम बेना बोलो है घुड़े अर और पनाभ करते हो जैशे अब भी देनल इंफित जी अब ध्याद करेंगे वाँ बेट कर जैसे रैंपर ये खड़ेते हैं ए परपल कि आप तुम्ही ले लुपन अप्चा, तुम्हा कर रहा है। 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 प्रखेदी मुद्धा दस्तर गुदूरे गुना पाति नौस्तर में पीट पीटियां को पीटिया शुकर माझे उदूर रंगा में लसे निगना मुदंतू प्रभा में दीना तुरजार नाबा तामों कर दिखेडी पीहारी माझे तामों कर दिखेडी पीटिया, तामों कर दिखेडी पीटिया, तामों कर दिखेडी पीटिया, तामों कर दिखेडी पीटिया, पीटिया, तामों कर दिखेडी पीटिया, तामों कर दिखेडी पीटिया, तामों कर दिखेडी पीटिया, तामों कर दिखेडीप, पीटिया, ता अप्माइब कर दो हिती है। ऱुझाले, हुपके जोरे के ब्रॉप कर吧 रिपन्य करो में!!! रिपनी करो में 3 रिपनी करो में ! रिपनी करो में!! कर दो तुखाने तरी की मड़ी दानी है ते नामने सबसे बड़ा तराना ओखुबर जरे जाकिसे नचे म्यारे तिकने बना दे मेरी खामा जरी का जुखाओंगे अरे तिकने बना मेरी खामाली आवरे आहां से ओक मेरीं आपले बना गार्णे पाल्टल कॉ बना जाट्यो बना का जाट्यो जो दिना, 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 प्राक तकांग। तो भूडना करो के! प्राक शहीर ब साथ के समिर्ऑ मेला हुआD कि नहीं पधर भूराइत है। कि नहीं उपराइत है। मेरे जीवन किया तुझ मेरे पड़े, मेरे आखों में है तेरा दरे पड़े शाब्द मेरे, शाब्द मेरे, शाब्द मेरे फुलक गुर्यू बरे तेरा ना कौन तो दिवाना है? दिवाना तेरा, दिवाना तेरा, दिवाना तेरा हो गया सुबशा पिकारो गुरु बेरा फिक्रना दिपाना तेरा भों गया चुबयां पिकारो गुरु बेरा फिक्रना अना दिकाल से जग में स्वामी ने दर्द सुचिता को माना सुद्ध निलाता में सम्हे गरतना रही दिको जाई पहर जाना अपनी मन रखना अत्पर जले चिरी देर शात्य गुर्ण को जाऊं पित मान सिरी भी सिपी जंगर दित प्रभूरी के गुड़ काऊं चाहिए जगुर्ण को जोचिती दे番 सिरी अत्या बेड़ कर थाहएं डूम जोचिती बॉक जोचिती द tätä करोगी ना चाह। अगर के छोचिता आद तक कर माना इनकर भी सम्हेँ । कर दो कर दो कर दो कुष्प सुगंदी प्रे आखंद में दीन सुबर्बुन साया है कुष्प सुग्णी प्रे आखंद में दीन सुग्णी बिर्ण वीजियत दो पादे जुगंद दीन सुग्णी प्रे, क्में देन दुख सुग्णी थान जिहालेने, तर्पान जडिलीशे पैर नावानम अर्पाइचिष्ट पल प disp transfer करने, जान बाइचिमक, मलयदिर। जान चाहच, वह रगरा अंतृ चैडिपारा कुछ लाभाद लगरते टेड़. तेना हाग पगर दे ये सुना रहते हो बक्तों के सीने में आज होना दीतार गुरूता आज होना दीतार दे हो आज होना दीतार गुरूता आज गुरूने ओना आज गुरूने ओना हम करना हाथ उपर उठाईए और ऐसे हवा में दोनों हाँ बक्ति में रंगी मजच चाने हो बुर्वर तेरे दीवाने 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 हो गए बक्ति में रंगी मजच चाने हो गए गुर्वर तेरे नाम के दिवाने हो गए और ट्रेक ये और ये सारे बच्चे छोटे छोटे के रहे हैं पुर्वर तेरे नाम के दिवाने हो गए और ट्रेक ये चलो एक बार ले चलो मुझे मेरे गुर्वर के बार ले चलो आथे था बार ट्रेक काओ घ्राएं डर्वर के दिवाने हो गए आसों आथे छाने तुर्वर तुलाएं गे जिनते दिन प्यारे गुर्वर घरे आएं गे तुझे ही पलके पलके ही पलके चुद्म लाया हूं ये अर्गता का जागे इतर लेट रप्या थाजिए नंदीश्वर दीप सबंदी बॉट्वाइब दीप सब्सक्राइब इतर लेट रप्या थाजिए नंदीश्वर दीप सब्सक्राइब ओम नमहा सिदीव्या ओम नमहा सिदीव्या यदर्चा भाविन प्रमुदित्मना दर्दुरेह चनादाशित्स्वर्गी गुणगन सम्प्रिद्ध शुक्निदी लवंते सद्वत्ता सिविसुक्समाजं कि मुतदा महावीर स्वामी नयन पतेगामी भवतुमे महावीर स्वामी नयन पतेगामी भवतुमे महावीर स्वामी नयन पतेगामी भवतुमे प्रितम्ति थंकर शब्देव भगवान की भगवान महावीर स्वामी की परम पूज गुरुदेव आच्यारी स्री पुष्पिदंत सागर जी महाराज की उत्तम्तियाग धर्म की अहिंसा पर्मो धर्म की प्यारी प्यारी भव्यात्माओ उत्म त्याग का दिन है और आज का ये दिन ये शंदेश दे रहा है कि जीवन में अर्जन की साथ साथ बिसरजन जरूर होना चाहिए शंदेश के साथ साथ त्याद होना चाहिए जो जोडते हैं जोडते हैं जोडते हैं छोडते नहीं है उनकी नईया डूब जाते हैं जोडो और छोडो ये जो पकड़ने की वासना है ये पकड़ने की जो आदत है ये पतन की आदत है एक बात याद रखना जीने के साथ साथ जीने के साथ साथ हमें जाना भी है ध्यान रखें हमेशा यहां नहीं रहना है जीना है बटोरना है एक दिन जाना है सब छोड़ना है महान होते हैं वो लोग मौत छुडाएं उससे पहले छोड़ देते हैं मौत तो छुडाएगी जितना जोड़ा है एक जटके में ले जाएगी लेकिन महान वो लोग होते हैं जो मौत आने से पहले मौक्ष की यात्रा कर लिया करते हैं जो समसान जाने से पहले सन्यास की साधना कर लेते हैं और अस्थियां बिखरें उससे पहले आस्थाओं को बटोर लिया करते हैं और चिता जले उससे पहले चितना को जागरत कर लिया करते हैं चिता तो जलना है जाना है दुनिया से मृत्यू तो होगी प्राणों का विसरजन तो होगा मौत सब चीनेगी उससे पहले अपने को छोड़ देना चाहिए इज़त इसी में सामने वाला छोड़ाए उससे पहले चोड़ दीजिए बेटा धक्का मार के घर से निकाले उससे अच्छा पन को पहले इसे घर से बाहर निकल लेना चाहिए अरजन के साथ साथ पिसरजन हो गहन करो और छोड़ो ये भारत की संस्कती है पुरातन संस्कती है ब्रक्ष से पत्ते जरेंगे नई तो नई कहां से आएंगे फल तूटेंगे नई तो नई फल कहां से आएंगे गाए का दूद निकालोगे नहीं तो गाए बेचेन हो जाएगे दूद निकालना गाए का शोशन नहीं है दूद्र निकालना गाय का पोशन हुआ करता है गाय को जीवन दान दिया जाता है विचार करिए जिन कूवों से पानी नहीं निकलता है उन कूवों की दसा क्या होती है आपको मालो है которых आजकल वैसे कूवे नहीं नहीं बचे है दो चार च्छे हैं तो ऐसे हैं कि उनका पानी पीने के लायक बचा नहीं है यदी धन है तो धनवालो बनो दानी यदी धन है तो धनवालो बनो दानी निकालोगे नहीं कुए से तो सड़ जाएगा पानी धनवालो निकालना महत ज़रूरी जिन कुओं का पानी निकलता रहता है वो पवित्र बने रहते हैं जिन कुओं के पानी निकलता है उनमें कीड़े नहीं पड़ा करते हैं जिन कुओं का पानी निकलता है उनमें बद्बू नहीं आया करती है वो जिन कुओं का पानी निकलते रहता है उसके स्रोत हमेशा साश्वत रहते हैं जोड जोड के मत रखो नाव चल रही है जिन्दगी की जब दूगने का समय आता है न तो ग्यानी लोग नाव से सामान बाहर फैकना सुरू कर देते हैं बरना बोज बढ़ेगा और नाव एक दिन डूब जाएगी पैसा तो है उपियोग करना है या दूब उपियोग करना है खाया खोया बह गया एक दाना एक चामल ध्यान रखना यदि आदमी के मुख में जाता है तो विष्टा बन जाता है ध्यान रखना एक अनाज एक दाना आदमी के मुख में जाएगा तो विष्टा बन जाएगा और वही दाना यदि जमीन पर जाएगा भूमी पर जाएगा तो हजार दाने अपने साथ लेकर फसल बन जाएगा और वही दाना वही चावल यदि भगवान के चरणों में आ जाएगा तो पुन बन जाएगा धर्म बन जाएगा दाना ये की है उपियोग कहां करना है ज्यान रखना भोगों में करना है फसल उगाने में करना है यदि भगवान के चरणों में लाकर समर्पित करना है यदि भगवान के चरणों में समर्पित कर दिया तो पुन्य बन जाता है और परमपरा से मुक्ष का कारण बन जाया करता है धन वही है चाहे तो उसे बढ़ाते रहो विशे भोगों में लगाते रहो या धर्म और आत्म कल्यान और परमार्थ में उसे खर्चो एक जाड़ू मंदिर में लगाई जाती है जाड़ू तीनों जगे लग रही है लेकिन जब सड़क पर जाड़ू लगती है वह सुद्र का काम हो जाया करता है वह सुद्र कहलाया करता है जो सड़क पर जाड़ू लगी है वह नौकरी कहलाया करती है घर में जो ज़ाडू लगती है वो सफाई कहलाया करती है घर की सुद्धी कहलाया करती है और वही ज़ाडू यदि मंदिर में लगा दी जाए तो वह भगवान की पूजा कहलाया करती है पुन्य वन्य वही ज़ाडू पुन्य है वही जाडू पाप है ध्यान रखना आप अपनी संपदा का उपियों किस में करते हैं विशय भोगों में संपदा बढ़ाने में या प्रभू के चरणों में चढ़ाने में ध्यान रखना ये जो बोलियां ले लेकर पूजन पाठ कर रहे हैं आज ये बोलीयां नहीं लेते तो ये पैसा विशय भोग में खर्चोता लेकिन आज बोलीयां लेली धर्म ध्यान और जिन्साशन की प्रभावनामें खर्चो रहा है ध्यान रखना आगे जाके ये फलता है त्याग करिए त्याग दिये ऐसा करो कहां करना किसे देना कहां देना कब देना हर जगे मत देना कुपात्रों को दिया दान आत्म कल्यान में कारण नहीं बना करता है सतपात्र को दान दीजिए वही चामल यदि नाली में गिरा दोगे तो उसका कोई मूल नहीं हुआ करता है वही चामल यदी ले जा करके वही धान वही गेहूं वही जवार यदी किसी जमीन पर खेत पर डाल दोगे फसल ले करके बापिस आया करता है कहां खर्च कर रहे हैं ध्यान रखे मानिवर मकान बनाते हो ना तो उसमें नल्वी लगता है बोरिंग भी होती है पानी भी आता है लेकिन आते हुए पानी के साथ यदि पानी के निकलने का इस्थान नहीं बनाया तो मकान परवाद हो जाता है ध्यान रखे फिर दिवारों से पानी रिस्ता है दिवारें कमजोर होती है नीव कमजोर होती है तो हर आदमी अपने मकान में पानी के आने का दौर बनाता है तो निकालने का दौर भी बनाया करता है यदि पानी निकलेगा नहीं घर बरवाद हो जाएंगी आपसे निवेदन है धन कमाओ, कूप कमाओ भगवान महावीर ने यह नहीं कहा कि मत कमाओ उन्होंने यह नहीं कहा कि मेरी समाज गरीब हो जाए उन्होंने यह नहीं कहा कि मेरी समाज निधन हो जाए अरे इतना कमाओ, इतना कमाओ, इतना कमाओ, इतना जोडो, इतना जोडो विसायत दुनिया में किसी के पास ना हो लेकिन जब छोड़ो तो इतना छोड़ो इतना छोड़ो कि तन पे कपड़ा भी नहीं बचना चाहिए तो तुम्हारा जीवन सार्थक है और सफल हो जाएगा रिशब देव ने इतना जोड़ा इतना जोड़ा होड़ा जो शंपदा प्रथम तीठणकर रिशब देव के पास ती वो शंपदा दुनिया में किसी के पास ना हो सकी कितनी संपदा खुद तीठंकर पिता अंतिम मनू कुलकर जिनका एक बेटा चक्र वर्ती हो जिनका एक पुत्र कामदेव बन करके खड़ा हो जिनका एक पुत्र अरंत वीर प्रथम मोक्ष गामी हो जिनकी बेटियां ब्राम्मी सुन्री के समान हो विचार करिये ऐसा बैभाव दुनिया में किसके पास प्राप्त हुआ सारे महानपद रिशब देव की घर में हो गए चक्रवर्ती उनी के घर में काम देव उनी के घर में नारायेड उनी के घर में साब उनी के घर में कोई महानपद एसा नहीं था जो रिशब देव की खांदान में ना हो रिशब देव के परिवार में ना हो ब्राम्मी सुन्री जैसी बेटियां रिशब देव के इबंस में पैदा हुआ करती है आप सोचिए कितना बड़ा परिवार होगा रिशब देव का उनकी अपनी खुद की दो रानिया नंदा शुनंदा यसश्वती जिनके सो पुत्र दो पुत्रिया जिनका जेश्ट पुत्र चक्रवर्टी बना चक्रवर्टी की 96 हज्जार रानिया कितना बड़ा होगा परिवार जैकुमार जी इतनी तो बारा मती की जनसंख्या नहीं होगी जितनी रिशब देव के नाती पोते हुए ते ध्यान रखिये इतना बड़ा परिवार कैसे चलता होगा एक घर की बाद अभी प्रजा अलग है अयोद्या की ये तो राजवन सहे ध्यान रखिये कितना बिशाल परिवार और हम लोगों से वो दो ही नहीं पलते है समझे में आ रहा उनने कितने पाल पोसके बड़े किये हम दो हमारे दो कुछ दिन बाद हम दो हमारा एक और जैसे ही बड़ा एक बड़ा हो जाएगा उस दिन हम दो हमारा कोई नहीं ध्यान रखिये मिचार करिये कितना बेभाव रिशब देव का भूख लगती रिशब देव को तो देवता द्वार पे हाथ जोड़े खड़े रहते कितना बेभाव रिशब देव का जिनके वस्त स्वर्ग से आते जिनका भोजन स्वर्ग से आता मा का इस्तन पान भी नहीं करते अंगुठे में अम्रत होता है चुस चुस कर बड़े हो जाते हैं बाल्य वस्ता में कितना बेभाव रिशब देव का कितना संपदा उनके पास तूट संपदा रिशब देव को उप्राप्त हुए हजारों जितने यहां सिविर में बैठे हैं इससे दस गुने तो उनके नोकर चाकर हुआ करते थे ध्यान रखे वो नोकर चाकर भी ऐसे नहीं कि हमारी पदम चंदो जंगू की तरह वो नोकर चाकर भी वड़े हाई फाई ऐसे नोकर चाकर नहीं वो नोकर चाकर जो थे देवता नोकरों का रूप बना कर जिनकी हां खड़े रहा करते हैं जिनकी सेवा में देविया लगी है बस्तर स्वर्ग से बोजन स्वर्ग से क्या कहना रिशब्देव के ठाट का जिस रत पे चल रहे तो स्वर्ग से रथाया है इस धर्ती का उन्होंने कुछ भी नहीं लिया कितनी संपदा रिशब्देव के पाट जिसके बेटे ने छेखंड जीत लिये हो जहां जनान निगाए डालो आरिया वर्त में सब रिशब्देव की भूमी थे महान तीथन कर हुए हजारों लाखों वर्स की आईउ मालू मैं कितनी आईउ थी रिशब्देव की महीं वालू कितनी आईउ थी पढ़ते लिखते नहीं हो 80 साल तुमारे पापा की नहीं पूछ रहे हैं कितनी आईउ थी रिशब्देव की आईउ अपन सब कई बार मर जाएंगे तब तक वो जीते रहे ध्यान रखना 84 लाख पूरुब लाख पूरुब जानते हो क्या होती है 84 लाख में 84 लाख का गुणा कर दो वो जो सेस आये गुणन फल वो उनकी आईउ थी ध्यान रखे इतना पिसाल जीमर जीया इतनी लंबी आईउ जीर सब्देव उने अयोध्या के समराज ध्यान रखे इतना पाया उन्होंने इतना पाया कि दुनिया में किसी के पास इतनी दौलत ना होगी जो रिशब्देव के पास थी जिसने जन्म से पहले रतनों की बरसा करा दी पूरे अयोध्या में पंद्रा महिने रतन बरसे ऐसे महान रिशब्देव उनके आगे अपनी हैसियत किसकी बोलूँ उनके चपरासी के चपरासी की भी नहीं है ज्यान दखे इतनी शंपदा रिशब्देव के पास समराट बने अपार दौलत पाई पाया तो इतना पाया इतना पाया कि एक दुनिया में किसी के पास इतनी दौलत ना होगी लेकिन जब रिशब्देव ने छोड़ा इतना छोड़ा इतना छोड़ा कि ना राजा ना रानी ना परिवार ना पुत्र ना पौत्र ना महल ना खजाने ना रुपिया ना पैसा इतना छोड़ा कि अपने तन पल एक धागा भी सिस नहीं रहने दिया मानिवर ये हमारे तीर्थंकरों की परंपरा बता रही है कि जोड़ना और छोड़ना मानों का धर्म होना चाहिए जोड़ लीजिए लेकिन अब छोड़ो भईया बूड़े हो अजित सेट अब क्या विचारे चलो हमारे साथ कहा लगे हुए हो तुम विचार करो भारत सेट सब यूँ अब इनका मराठी में मुझे पते नहीं चलता है सिरहा में हिल रहा की नामें हिल रहा है विचार करिए छोड़ो भोड देख लिया दुनिया छोड़ चाड़के उठाओ पिछी कमंडल बाबा बनाओ अब तो बाबा से डर लगने लगा है अब तो हर कोई माराज बनना चाहता है हमारा हलके बोला माराज कई वार भा होते हैं बाबा बन जाओं बाबा बन जाओं कई वार भा होते हैं वो जब जब आता है कि मोह माया छोड़ों और बाबा बन जाओं वो जब भी बाबा बनने की पूरा मन बनाता हूँ कोई ना कोई बाबा जेल चला जाता है विचार करें सोचना है आपको तो मेरा मूड गेंसिल हो जाता है अब तो बाबा से डल लगने लगा है ध्यान लखना मानने बाद सोचना है आपको जोड़ना और छोड़ना आज त्याब का दिन है छोड़ने का दिन है अभी आपने पूजा में पड़ा होगा दान चार प्रकार चार संग को दीजिए धन विजली उनहा नर्भवला हो लीजिए पूजा तो दान की कर रहे हो धर्म त्याग का है दान और त्याग में अंतर है ध्यान रखना जमीन आश्मान का अंतर है पूजा में दान के गुणगाए है और धर्म तो त्याग का है ध्यान रखना आप स्रावक हो आप त्याग करते हो आप दान करते हो जो मुनी है वह त्याग किया करता है ध्यान रखिए, आपको सोचना है आप जो भी जीवी का चला रहे हैं रुपिया कमा रहे, पैसा कमा रहे धन्दोलत कमा रहे, दुकान में जा रहे तिजोडियां आप क्या सोच रहे हो कि बिल्कुल पवित्र है तुमारी काई से भरती है तिजोड़ी पुढ़ने से या पाप से ध्यान रखना नमबर दो करोगे छल कपट करोगे बैमानी करोगे बाप की कसम खाओगे उसकी कसम खाओगे इससे ज़्यादा मैं नहीं पड़ता प्लीज ले लीजिए बहुत घाटा हो जाएगा घाटा खाक हो जाएगा मूल तू तू पहली ले चुका है विचार करिये आप ये ब्यापार है ये बिजनिस है इससे ही ब्यापार चलता है सामदाम दंडभे ब्यापार में च्छम है ये नहीं करोगे तो ब्यापार चलेगा नहीं ये करिये रिशब देव ने इसका मना नहीं किया है लेकिन एक बात ध्यान रखिए जब भी कोई समुद्र भरता है नुम्मई में जाके देखना समुद्र जब भी भरता है समुद्र केवल पवित्र नदियों से नहीं भरता है उसके साथ साथ गंदे नाले भी जाते हैं सहर की नालियां भी जाती है गटर भी जाता गंदगी भी जाता है ध्यान रखना नदियां तो फिर भी पवित्र होती है लेकिन समंदर पवित्र नहीं हुआ करता है ध्यान रखिए समंदर अकेली सुद्ध नदियों से नहीं भरता गंदगी भी पहुचा करती है वही आप से कह रहा हूं कि धन की तिजोडी केवल पवित चलना हो इससे भी आपार चलता है ध्यान रखना इसलिए कहा है कि सुबह से साम जो कुछ कर रहे हो पापों का अरजन हो रहा है जीवन में जो पाप की कमाई है भगवान कहते हैं इसका ब्याज चुकाते रहो ध्यान रखना तो दान से पाप का ब्याज चुकता है ध्यान रखिए दान से पाप का ब्याज चुकता है और त्याग से पाप का मूल चुक जाया करता है ध्यान रखिए जो त्याग करेगा वह इतना तो करो मूल तो तुम चुकाने ही शकते मूल चंदो ध्यान रखना कम से कम ब्याज की किस देते रहो धान करते रहो स्राव को धान करना तुहारा धर्म हुआ करता है मानने वह एक होता है त्याग और एक होता है दान एक बैदिक परंपरा में कहा है बेदों में कहा है कि आदमी की जब ब्रत्यू होती है तो उसे बैतरनी नदी पार करना पड़ती है बैतरनी नदी यह ना काम धेनू उसमें गाय है जो पुन्यात्मा होते हैं उसकी पूँच पकड़ लेते हैं वो पुन्यात्मा को पार कर देत जो पापी होते हैं वो नदी में डूब डूब के मर जाते हैं अब एक कहानी सची है जूटी मुझे नहीं मालूम ना मैं इस लफड़े में पढ़ता हूँ लेकिन एक बात मेरे दिमाग में आई कि बैतरनी नदी पार करना है तो बैतरनी सब्द पे मैंने ध्यान दिया कि बैत करनी सब्द बितरन से बना हुआ है ध्यान लखना बितरन से बैतरनी तो जो बितरन करता है वो बैतरनी को बारे कर लिया करता है और जो जो जोड़ता है वो बैतरनी में डूब जाया कर ध्यान लखना पार होना है दोनों हात उलीचिये यही सियानों का काम ध्यान लखना सिय नापन यही है कि नाओं में पानी जादा हो तो उसे बाहर फेकने का प्रयास करिए माने वाद कुछ चीजें दुनिया में ऐसी है जिनका केवल दान हो सकता है त्याग नहीं हो सकता कुछ चीजें ऐसी है जिनका त्याग हो सकता है दान नहीं हो सकता और कुछ चीजे दुनिया में ऐसी है जिनका त्याग भी होता है और दान भी होता है दोनों होते है कौन सी चीज है जिसका दान कर सकते हो पर त्याग नहीं कर सकते है और कौन सी चीज है जिसका त्याग कर सकते हो पर दान नहीं कर सकते है और कौन सी चीज है जिसका त्याग भी हो सकता है और दान भी हो सकता है बताइए भाई कौन सी चीज जिसका दान होता है त्याग नहीं होता है बोलिए मालू में इतनी सीधे हो तुम लो सब मालू में तुम लेकिन जो बोले वो कुंडी खोले फसे को ध्यान लखिए विचार दोना है आपको राग द्विश क्रोध मान माया लोग इनका दान होता है या त्याग होता है बोले राग देश का त्याग किया जाता है आप किसी से नहीं कह सकते कि भईया मेरा थोड़ा सा राग मैं तुझे दान में दे रहा हो मैं अपना क्रोध तुझे दान में दे रहा हो मैं अपना गाली तुझे दान में दे रहा हो ध्यान लखना राग देश क्रोध मान माया लोग ये मन के दूशित परिणाम इनका दान नहीं किया जाता इनका त्याग किया जाता है रागदिश का त्याग करिए क्रोध मान माया लोप का त्याग करिए इनका दान मत करिए दान किसका होता है अभै दान ग्यान दान मैं आपको ग्यान दान दे रहा हूं मैं ग्यान का त्याग नहीं कर सकता हूं त्यान रखना ग्यान का दान किया जाता है मैं दया का दान कर रहा हूँ मैं करुणा का दान कर रहा हूँ मैं ग्यान का दान कर रहा हूँ इनका केवल दान हो सकता है इनका त्याग नहीं हो सकता कुछ चीजें ऐसी है जिनका दान भी होता है और त्याग भी होता है वो चीजें यदि कोई है रुपे पैसे का दोनों चीज होता है रुपे पैसे का दान भी हो सकता है और त्याग भी हो सकता है मकान का दान भी हो सकता है त्याग भी हो सकता है भोजन का दान भी हो सकता है और त्याग भी हो सकता है त्याग भी हो सकता है दान में परिग्रे होना बहुत जरूरी है होगा नहीं तो दोगे कहां से ध्यान रखिए दान की तासीर है बुगेता है पहले जोड़ो जोडने के बाद उसमें से थोड़ा सा धान करो ध्यान रखिए त्याग के लिए परिग्रे होना जरूरी नहीं है ध्यान रखना यदि कोई दान के लिए पैसा होगा तभी दान होगा लेकिन त्याग में यदि एक रुपया भी नहीं है तो भी आप तीनों लोगों की संपदा का त्याग कर सकते हैं दान में दो लोग चाहिए एक देने वाला और एक लेने वाला त्याग में दो नहीं चाहिए कोई ले या ना ले हम त्याग कर सकते हैं लेकिन दान में तो दो चाहिए एक वए है जो दाता है एक वए है जो पात्र है एक बात याद रखना दान अच्छी चीज़ों का किया जाता है बुराईयों का दान नहीं होता है पूजन में जो चढ़ा रहे हो अच्छी चीज चढ़ाओ खराब चीज नहीं ध्यान रखना आप किसी को भी कुछ दे रहे हो तो अच्छी चीजों का दान अच्छी चीजों का होता है त्याग अच्छी चीजों का कभी नहीं होता त्याग तो बुराईयों का होता है त्याग तो गलत चीज़ों का हुआ करता है और एक बात याद रखना दान में परोपकार की भावना है ध्यान रखना उसका कल्यान हो इसलिए मैं दे त्याग में उपकार और परोपकार की बात नहीं है त्याग माने त्याग मुझे अब उससे कोई मतलब दान में कुछ बचाया जाता है कुछ छोड़ा जाता है लेकिन त्याग में कुछ भी नहीं बचाया जाता है दान में ये देखा जाता है कि कितना दिया समझ में आ रहा एक लाग दिया दो लाग दिया पांच लाग दिया द पर ध्यान दिया जाता है कि आप उने बचाया कितना है ध्यान रखने दान और त्याग साथ साथ चला करते हैं ध्यान रखने मानने बर पैसा दान करने के लिए पैसा होना जरूरी है या नहीं भूलो कि पडोसी का निकाल के दे दोगे अपने पास होना जरूरी है ना लेकिन साधी का त्याग करने के लिए बीवी जरूरी है क्या बोलिए नहीं है ना तो फिर है तो उसे काय को पकड़े वैठे हो ध्यान लखिए स्त्याग करने के लिए जोड़ना जरूरी नहीं है दान के लिए जोड़ना वो बीवी का त्यागी हो सकता है भाई जे कुमार जी दान तो नहीं हो सकता न कन्या दान तो होता आज तक हमने नहीं सुना पत्नी दान में ले ले यह तो हो जी नहीं सकता है पत्नी का तो त्यागी किया जाता है पुत्रों का तो त्याग ही किया जाता है शंपदा का त्याग ही किया जाता है ध्यान रखना ध्यान और त्याग थोड़ी सी छोड़ने की प्रवत्ति अपनाओ आज पूरे बिश्व में जैन समाज ने एक पहचान बनाई है कि जितना दान पूरे बिश्व में जेन समाज करता है उतना दान कोई समाज अपने जीवन में नहीं कर पता है एक पहचान है मारी दानी समाज है और यही बात है कि आई पूरे बिश्व में पूरे हिंदुस्तान में जोड़ी सबसे ज़्यादा संपन्य समाज में किसी का नाम आता है तो किसका आता है जेन समाज का नाम आता है मोदी से ज़्यादा पढ़ी लिखी समाज कौन सी है सबसे ज़्यादा कौन सी समाज है जिसमें पुरुस्तो छोडो महलाएं भी पढ़ी लिखी होती है और जब इंडिया टुडे ने इसका सर्वे किया तो यही निलनाय आया कि भारत में जैन समाज सबसे पढ़ा लिखा समाज हुआ करता है वहाँ अग्यानता नहीं हुआ करती है सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी बच्चिया यदि कोई होती है तो जैन समाज के पास है एक पढ़ी लिखी समाज में तुम्हारा नाम है एक सब समाज में तुम्हारा नाम है एक दानप्री समाज में तुम्हारा नाम है और एक जगए और सर्वे हुआ कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा टेक्स देने वाली कोई समाज है तो वह जेन समाज हुआ करती है जो सबसे ज़्यादा टेक्स दिया ये गौरब हमने प्राप्त किया ये गरिमा हमने प्राप्त किया ये सम्मान हमने प्राप्त किया सबसे ज़्यादा टेक्स इसका मतलब है भारत का असली बित्त मंत्री यदि कोई है तो जेन समाज असली बित्त मंत्री है उसके पास अर्थ तंत्र है भारत की राजनीती भारत देश की अर्थ बिवस्था को मजबूत करने वाला कोई समाज यदि हिंदुस्तान में हे तो भगवान मावीर का ये समाज हिंदुस्तान में आर्थिक मजबूती की है इस जैन समाज ने ध्यान रखा क्यों हम سबसे ज़ादा समाज सेवा, सोसल वर्क जैन समाज करता है और आज ये पूरे हिंदुस्तान में देख लिया जाए तो सबसे ज़्यादा गौशाला यदी संचालित है तो जेन समाज के द्वारा संचालित है और समाजों की है लेकिन जिस तरह से जेन समाज जीवों के प्रती करणा भाव रखता है ये हमारा गौरव है ये हमें पूर्वज़ों से प्राप्त हुआ है और आज भी चला जा रहा है ध्यान रखे त्याग तपस्या का धन उत्म त्याग का दिन है हम बोलो है जिन्हें दिये बिना चेन नहीं पड़ता मानिवर मैंने बहुत समाज देखी ऐसी समाज नहीं देखी कि जो स्वयम के भोजन की उतनी चिaniumता नहीं करते अपने पेट भरने की चिनता नहीं करते सबसे पहले अपने भोजन से पहले गुरुओं को भोजन कराती है वो समाज कोई है तो जेन समाज हुआ करती है और एक बात ओध्यान रखना जेन गुरु वो होते हैं ये बाबा वेरागी नहीं होते हैं ये मुनी होते हैं ये संत होते हैं जेन संत वो होता है जो पहले देता है फिर लेता है आहार कप करूँगा पहले तुम्हारा ज्यान से पेट बरूँगा उसके बाद मैं आहार लेने के लिए जाओंगा जो अंजुली भर लेता है और दर्या भर लटा देता है बोजेन मैं कोई नास्ता करके आया हूं क्या कोई ब्रेटफास्ट कोई सिकन्जी मिकन्जी पीके आया क्या कल 24 घंटे के बाद अब नंबर आएगा लेकिन मैं बाद में खाऊंगा पहले तुम्हारे कल्यान का प्रवचन भोजन तुम्हें प्रदान करूँगा भूखे रहकर प्रवचन देना यह जेन संतों के बसकी ही बात है वरना लोग खाते हैं पीते हैं फिर आके लंबी कठाएं चलती रहती हैं घंटों पूरे पूरे दिन चलती रहती है जेन समाज में ऐसा नहीं हुआ करता है और मेरी समाज तो वो समाज है कि जब तक मंदिर ना चली जाए अन्ने का धाना भी अपने मुख में डालती कुछ बेहिमान है उनकी अपन बाते देखो अच्छी बाते करो बेहिमानी की बाते काई को करना है बिचार करना, सोचना है मानने बन हमारी समाज का गौरब है, त्याग है तपस्या है हमारे पास आज हजारों लाखों मंदिर देश में है लेकिन यदि सर्वे कर लिया जाए तो जितनी मंदिरों पे स्रद्धा जैनियों की है हमने अपना भगवान कहीं भी नहीं बिठाया ध्यान रखना हम अपने रहने का मकान छोटा बना लेते हैं लेकिन भगवान का मंदिर आली शान बनाया करते हैं यह हमारी समाज की गौरब करिए आली शान मंदिर है करो करो ना रुपे के मंदिर है भगवान का भक्त तूटे फूटे में रह लेगा लेकिन मेरा बाबा हमारी आस्ता है हमारी भगवान कभी देखे कि यहाँ वहाँ कई नाली के पास कई कचड़े के पास कई यहाँ जेन मंदिर बनाओ कभी जिन्दगी में नहीं ध्यान रखना हम अपनी आनवान और सान से अपने भगवान को विदाजमान किया करते हैं यह हमारी शंपदा है सोचना है दान करो यह प्रवत्ती जिन्दा रखो एक आदर्स समाज में हमारा नाम आता है मानने में मैंने यहाँ के मंदिर देखे बड़ा सुन्दर मंदिर आली शान मंदिर भगवान की विद्मा देखते ही बनती है यह मेरा दुर्भाग है कि मैं रोज वहाँ नहीं जा पाता लेकिन बहुत सुन्दर मंदिर मैंने फल्टन के मंदिर देखे मैंने यहाँ के मंदिर देखे इतना भव्य मंदिर ऐसा मंदिर यदि मैं सुवए से साम तक तुमारे घरों में घूमने चला जाओं तो साइद इतने सुन्दर तुमारे मकान नहीं होंगे जितना सुन्दर भगवान का मंदिर हमें बना रखाए यह आस्था है एक आदमी ने पूछा जिएश्टी लग जाए जैनियों को फरक नहीं पढ़ता है अपने काई का फरक पढ़ता है ले ले बहिया और ले ले जितना तुम से टेक्स ले रहा है उतने की तो हम बोली लेके छोड़ दिया करते हैं घबराने की जरूत क्या उतनी मेरी समाच का आदमी मुनियों को पिछी भैट करने में अपना फैसा दे दिया क्या कमी अपने को कोई फरक नहीं पढ़ने वाला जिएश्टी में अश्टी से फरक उने पढ़े जिनके घोटाले हो जिनके ग्राम काले हो अपने आतों साब नंबर बन चला करता है टेंसन वाली कोई जग चीज क्या फरक पढ़ा देखो नोट बंदी हुई सबकी दुकाने बन सब जगे ब्यापार में गट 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 पढ़ा हो रहा है नोट नहीं है नोट नहीं है आप विचार करिए नोट बंदी से दुकाने तुमारी बंद हो गई नोट बंदी से जी एस्टी से तुमारे धंदे में फरक पढ़ गया हमारे में कोई पढ़ा किया बताईए हमारा धंदा तो वैसा ही मुनियों की सभा में तो आज भी करोडों ही बरस रहे कितने भी मोदी लगा दें जेनियों के पास किसी चीज की कमी नहीं एक आद्वी ने पुछा कि जेनी भीक क्यों नहीं मांगता ध्यान रखना करोडों भिकारी दिख जाएंगे देश में जेन नहीं मिलेगा भिकारी पूछ लेना तेरी जात क्या है जेन गरीब मिल जाएगा लेकिन भीक मांगते नहीं मिलेगा जेन रिक्सा चला लेगा जेन महला गरीब होगी कपड़े सिल देगी रोटियां बना देगी लेकिन भीक नहीं मांगेगी ध्यान रखना मैंने सोचा कि ऐसा क्यों है कोई भी जैनी बिठला कितने भी भिकारियों से पूछ ले ना कि तू जैन है तो कहगा नई क्यों क्यों कि जैन समाज में पैदा होने वाला इतना पुन्य तो लेकर आता है कि दो वक्त की रोटी खुद कमाके खा लिया करता है क्यों से भीक मांगने की क्यों ये पुन्य कहां से कमाया जैनी ने कहां से कमाया अपने बाबा से अरे मेरे भाई एक आदमी बोला कि माराज ये तुमारे भगवान नंगे क्यों रहते हैं तो हमने का तुमारे कपड़े क्यों पहनते हैं विश्यू जी के पास लक्ष्मी थी, नहीं थी विश्यू की पत्ने बिधल, लक्ष्मी थी न, तो विश्यू जी जम बैकुन्थ गए तो लक्ष्मी को साथ ले गए, और हमारे भगवान जो लक्ष्मी थी वो इन्हें दे गए, अपने तनकाली कपड़ा उतार के फैख दिया अपने यहां से कुछ लेकर रही गए जेनों के भगवान कपड़े भी उतार के दे जाते हैं तो जिसका भगवान अपनी समाच के लिए कपड़े भी उतार देता हो वो समाच कैसे गरीब रहे गी उसके पास कहां से भीक मांगरे का उसर मिलेगा ध्यान रखिये हमारे भगवान ने तो अपनी समाज को सम्रद करने के लिए एक टाइम का भोजन तक त्याकर दिया करते हैं बोजेन संदर अरे महल भक्तों को दे दिये जंगल खुद अपना लिये बोजेनों के भगवान जो खुद जंगल में रहते हैं और महल भक्तों के हवाले कर दिया करते हैं हम क्या करते हैं एक मुठी चामल ले जाते हैं वो भगवान को चढ़ा देते हैं फिर उसमें से एक दाना भी खाते नहीं है हमारे यहां निर्माल है हमारे यहां पाप है यह जो चड़ावा है इसको खाना पाप माना जाता है निर्माल माना जाता है हम लेते हैं तो जब हमारे भगवान देखते यार विचारे के पास कुछ नहीं था एक मुठी चामल था गरीब के पाथ वो भी यहां चड़ा गया अपने लिए एक दाना भी नहीं ले गया तो फिर जैनों के भगवान सोचते हैं जिसने एक मुठी चामल यहां रख दिया अब उसके घर बोरे भर के भिजवाने का काम मेरा काम हुआ करता है इसलिए जैन कभी भी को नहीं मांगता हमने जो सामगरी चड़ा दी तो चड़ा दी अब उससे हमारा कोई संबन्ध नहीं है वज ठोड़ दिया जाता है यह थोड़ी की एक नरियल चड़ाया इत्ता सा चड़ाया इत्ता खा गए तो भगवान को क्या मिला मेरे भाई? ध्यान रखना जैन ऐसा नहीं करते हैं जैन ने जो दे दिया तो एक सेथ था बहुत बड़ा बहुत पैसा था उसके पास एक सभा में बैठा था सबसे पीछे और पूरा गाउ जानता था कि ये सेथ कंजूस है पूरा मक्खी चोस है इतना कंजूस से एक रुपया भी दान नहीं कर पीछे आके बैठ जाए एक दिन उस सेथ ने कमेंस किया कि क्या होता है पैसा मेंसा दान करने कमाएं हम पैसा तुमको दे दें कोई बात नहीं बैठे रहो सेथ जी एक दिन उसके दिमाख में नहीं जाने क्या सूजा ऐसे सनक गया आप बारामती की सनक जाते हैं ना ये कभी ग्यारा हजार की वो ली तो कभी लाखों में चली जाती है बस मूड बनना चाहिए इनका बस मूड नहीं बना तो आप पुलक सागर भी कुछ नहीं निकाल सकते मूड बन गया तो यह से बरसेंगे जैसे मानसून आ गया हो बारामती का काम है लेकिन एक बार पका है कि जैनियों का पैसा बहुत पैसा है लेकिन निकाल हर कोई नहीं सकता ध्यान लगना तीनी लोग निकालते जैनियों का पैसा एक तो डॉक्टर जेजे एक जैनी का पैसा डॉक्टर निकाल सकता है दूसरा दामान कितना दोगे लड़की की साधी लाओ ऐसी साधी वेसी साधी ये लाओ कबर साव लीजिये दमान साव लीजिये दिये जा रहे है एक दमान निकाल सकता है एक डॉक्टर निकाल सकता है तीसरा मुनी महाराज मुनी तो इतना फाश्ट निकालते हैं तुम्हारा पैसा कि जिन्दगी में दमान और डाक्टर ने नहीं निकाला होगा वो मुनी बरना इन तीन के अलाबा पत्नी भी ते जोड़ी में हाथ नहीं लगा सकती ध्यान रखना मानने बाद पैसा नहीं निकाला तो जे जे की 108 आएगी समझ गया क्या और यहां निकाल दिया तो ये वाला 108 आएगा विचार करना है 108 मुझे भी एंबुलेंस का नंबर क्या होता है 108 ही होता है ना मुनियों को दे दो नहीं तो 108 आएगी ध्यान रखना माने बड़ सोचना है आपको विचार करना है वो सेट कभी दान नहीं करता था एक दिन समझ गया ना जाने दिमाग को क्या सूला एक लाग की बोली ले ली इतनी इतालिया पंडाल में इतनी इतालिया अरे लोगों ने कहा यार ये ये महराज तुम रेत में से तेल निकाल रहे हो अब महराज ने कहा भाई देखो ये काम तो हम ही कर सकते है दुनिया में और कोई दूसरा नहीं कर सकता है रेत में से तेल निकालना उससे एक लाग की इतनी इतालिया बनी करोडों की बोली ले तो उत्ती ताली नहीं जित्ती मक्षी चूस की तालीयां मजी है पूरा समाज पलट पलट के देख रहा है ये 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 चबनी गिर जाए नाली में तो उठा के रख ले हाथ दो के ये बोली ले रहा है लोगों को हुआ ले तो रहा है देगा या अब तरस्टियों को तो ही चलती रहता ये देगा नहीं देगा ले तो लिये नहीं आया तो इसका भरोजा क्या है इस आदमी का उसकी कोई साख नहीं थी कोई इज़त नहीं थी बोली ले ले पसीना तो आ रहा है तरस्टियों की बसूली कैसे होगी भाई ये ले तो गया है द्यान रखिए मान मा लपड़े बहुत होते हैं समाज बोली ले ली उसने अरे बोले सेट जी आईए आईए इस्टेट पे बुलाया माला डली साल उड़ाई मॉमेंटो दिया अरे सेट जी आईए आगे बैठी आगे बैठीए सेट ने हमसे प्रस्ण किया माराज ये बोली कोई दानवान के लिए नहीं ली है मैंने पूरी सभा में सन्नाटा कड़बड कर रहा है दिखाबा कर रहा है क्या बोले ये बोली लेके मैं ये पता कर रहा हूं कि तुम्हारी सभा में भी पैसों का सम्मान होता है आपकी सभा में तो किसी का भी हो सकता है गरीब का भी हो सकता है लेकिन महराजों की नजरों में भी पैसे वाला महान होता है कैसे बीतरागी हैं आप पैसों को माला पहना रहे हैं मैंने पैसा दिया माला पहनाई तुम्हारे यहां भी गरीब अमीर का भेद होता है क्या तुम्हारे यहां भी पैसे वालों की कीमत होती है क्या मैंने का बिल्कुल नहीं तुम बोले अब देख तो रहा हूं आठ दिन से आ रहा हूं किसी ने स्टेज पे नहीं बुलाया आगे नहीं बिठाया आज बोली ली तो यह माला डाल दी मेरे गले में स्वादत हो गया मैं पीछे बैठ रहा हूं तो आगे बिठा रहे है क्या तुम्हारी सभा में भी पैसे की जेजेकार होती है मैंने का बिल्कुल नहीं तो भूले मैंने तो देख लिया हीरा मोती खिलाएगा क्या मुझे क्या खिलाएगा दाल रोटी खिलाएगा गरीब के घर जाओं तो क्या खिलाएगा दाल मेरे को फाइदा क्या पैसे वाले हो गरीब से भोजन तो मुझे वोई मिलना है लेकिन चलता है सब सुनना पड़ता है पैसे वालों के महराज उसने का महराज मैंने आज देख लिया तुमारी सवाँ में दी पैसे का सम्मान है मैंने का पागल मेरी सवाँ में पैसों का सम्मान नहीं हो सकता है तो बोले माला क्यों डली मुझे मैंने एक लाग दी इसलिए डली न मेंने का बेटा पैसे वाला तो तू पांच मिनट पहले भी था और पैसे वाला तू आज भी है ध्यान रख यदि तेरा सतकार इस सभा में हुआ है तो पैसा जोडने से नहीं हुआ है पैसा जोडने से सतकार हुआ है यहां पर पैसो का सम्मान नहीं होता है जो पैसो को पकड़ के रखते हैं उसका सम्मान नहीं जो पैसो का त्याग करते हैं उसका सम्मान हुआ कर पैसे वाला तो तू पहले भी था पांच मेट पहले भी अमीर था अभी भी अमीर है लेकिन ये जो माला डली है न ये तेरे त्याग भाव को माला डली है तेरे संग्रे भाव को माला नहीं डली किसको डालते है अपन भारत दोशे स्वागत पैसे का थोड़ी करते जो वो त्याग कर रहा है उसकी त्याग भाउनाओं का स्वागत हुआ करता है उसकी दान प्रबत्ती का सब पैसे वाला तो पहले भी है बाद में भी है कौन पूछता है मिनका बोल आज दिन से तू पैसे वाला है पीछे बैठता था किसी ने नहीं पूछा लेकिन जब उस पैसे का त्याग किया वहां से उठकर यहां आ गया मिनका सेट और त्याग कर दे तो यहां से उठकर यहां आने में ज़्यादा देर नहीं जितना त्याग करोगे उतना उपर उठोगे जितना जोड़के रखोगे उतना पतन को प्राप्त एक साधू था नया समय हो रहा है नया नया सन्यासी था खतम कर दू ने है तो एक्षा लेकिन बोल भी नहीं सकते है अब मैं छोड़ भी नहीं सकता कि आज रभीवार है दोनों अपने अपने जगार में लगे हुए है आज रभीवार है बंद वाजार है इस से आना पड़ा ध्यान रखिए विजार करिए वो जो साधू था नया नया बना उसको ना जाने क्या सूजी लोगों से पैसा एकटा करने लगा जो पड़ी में नोट गिंद्रा रात को 10, 20, 30, 40, 50, 60 गुरू ने देखा गुरू बुड़े सन्यासी थे वो जवान था गुरू ने कहा पागल ये नोटों को छोड़के तो साधू बनते हैं तू यहाँ नोट गिन रहा है देखा नहीं बाबाओं का क्या घोटाला चल रहा है अब तू समल के रह नहीं तू ले जाएगा मोदी उठा के किसी दिल ध्यान रखिए बाबाओ साधान हो जाओ नवंद विश्वास चलने वाला नहीं है उसने का बाबा तुम नहीं समझोगे तुमारा बुड़ा पाए सठेया गए हो नया चेला था बाब बड़ाना भाईया सबसे बड़ा जब तुम्हें प्रोचने याद है तुम्हेरा गला क्यों फड़वा रहा आधा तो तुम्हें पहली से याद है टका हरता टका करता टका मोक्ष प्रदाय का पैसा ही सब करता है पैसा ही सब जोड़ता है पैसे से ही मोक्ष होता है जेले ने गुरु को समझा दिया अब गुरु बूरे थे उनने का चलो यार यह ऐसे तो समझेगा नहीं बक्त की मार एक दिन इसको सब समझा देगी चलो क्या करे कौन भेड़े इन लोगों से फिर भी उन्होंने का तु कोशिश कर पैसे का त्याब कर यह रखमत सादू है क्या करना तुझे पैसे का उसमें का बावा जी आप सांत बैठो ज़्यादा बखबख मत करो इसके बिना कुछ नहीं होने वाला है मोक्ष भी नहीं होगा इसके बिना एक दिन दोनों गुरू चेले चले जा रहे थे जंगल की तरब साम होने को आई गुरू ने चेले से कहा कि देख भाई यह बहुत बड़ी नदी है पुल भी नहीं है उस पार चलो रात गिरने को है देखो वो नाव वाला खड़ा है उससे पूछो क्या हमें नाव पार करा देगा चेले ने कहा अब आएगा बाबा जी मजा नाव वाला कोई अपना रिष्तेदार है क्या जो पार करा देगा जाके पूछा भाई हमें पार करा देगा नाव वाला इनका चलो चलो सुबे से बहुनी वच्टा तो हुई नहीं उसाम को तुम मिले हो बाबा बहरागी तुम क्या दोगे मुझे अरे उसने का यह मसमेट कि कुछ नहीं देगे नाव पार करेगा भड़ा देंगे किराया देंगे तुझे किराया दोगे बाबा जी बोले हाँ तुम बोले आओ जल्दी बैठो आओ मैं तुम्हे उस पार लगाता हूँ रात होने को है उसने बड़े गुरु को बुलाया बाबा जी आजाओ नाव पार लगाएगा यह दोनों बाबा बैठ गए नाव उस पार पहुँची अब युवा सन्यासी ने वहीं गुजानना पड़ती बड़ा उपदेश दे रहते पैसा मत रख पैसा मच्चू पैसा मच्चू तुमारी बातों में लग जाता ना तो सारी रात वहीं गुजानते खुले मैं देखो आज ये नोट थे तो हम नदी पार हो गए गुरू मुस्क्राए गुरू ने कहा तुझे अभी भी समझ में नहीं आया बोले अब क्या समझ में जेम में पैसा नहीं होता तो ना उपार नहीं लगती गुरू ने कहा पागल जेम में पैसा होता तो ना उपार नहीं लगती बोले कैसे उल्टी वाते करते हो बोले तू कह रहा है कि पैसा नहीं होता तो नाउपार नहीं लगती और मैं कह रहा हूं कि जेब में पैसा होता तो नाउपार नहीं लगती बोले क्या मतलब बोले पागल कितने पैसे लिये इसने बोले सो रुपे लिये तो बोले सो रुपे में नाव पार हुए है बोले बिल्कुल पैसा दिया तब हुए है अरे बोले पागल जवानी में लड़ खडा रहा है सो रुपे में नाव पार नहीं हुए सो रुपे के त्याग में नाव पार हुई है ये सो रुपे के त्याग से नाव पार हो शक्ती है पूरा त्याग कर दे संसार से बार हो जाएंगे ध्यान रखना लोग को नोट दिख रहे उसे त्याग दिख रहा है बाबा को दिख रहा है अब बताओ यदि वो सो का नोट दवा के रखता तो नाव वाला उस पार लगाता क्या उसने सौका त्याग किया तो नहीं अपारे लगे उत्तम त्याग कहो जग सारा ओ शदी सास्त अब है आहारा ध्यान रखिये त्याग से ही मिलता है त्याग तेल भुंजी था त्याग पुर्वग भोग करो जिन्होंने भी पाया है त्याक से पाया है नदी से सरोबर ने कहा ओ पगली इस सारा पानी समुद्र को देती है पागल है के तू सूख जाएगी पानी कम हो जाएगा मुझे देख मैं नहीं देता किसी समुद्र को पाने नदी ने कहा ओ सरोबर भाई क्या करूं बिना दिये मुझे चेन ही नहीं आता है बोले पागल हो गई है सुख इसाम राग दिन समुद्र को दिये जा रही दिये जा रही दिये जा रही लुट जाएगी बरबाद हो जाएगी नदी ने कहा समुद्र सरोबर भाई मैं दूंगी नहीं तो बड़ी केसे बनोंगी बोले क्या मतलब बोले देख तु जैसा है बैसे ही रहेगा यहीं रहता है तो हिलडूल तो सकता है पर आगे नहीं बढ़ सकता है और मैं सारा पानी समुद्र को इसलिए देती हूँ कि मुझे बड़ा बनना है क्योंकि जब समुद्र को पानी दूंगी तभी तो मैं समुद्र कहलाऊंगी वरना नदी बनकर घूमती रहूंगी गर्मी के दिन आये सरोबर सूख गया नदी ने कहा ओ सरोबर भाई देना सीख लेता तो आज बढ़ा बढ़ा सूखता नहीं मेरी तरह सतत बहता रहता शरीता बना रहता शरोबर कुछ नहीं देता है शरीता देती है इसलिए सर गंगा कभी सूखती नहीं है क्योंकि गंगा सागर को पानी देती रहती है लेकिन सरोबर सूख जाता है वह जोड़ना तो जानता है लेकिन छोड़ना नहीं जानता छोड़ना दिल बढ़ा करिए छोड़ने के लिए तुम्हें मालूम है अपनी बात समात करता हूँ कुछ फल ऐसे होते हैं जो पेड़ पर लगते हैं रोज तोड़े जाते हैं रोज नए आ जाते हैं ज्यान रखना जो पेड़ फलों का त्याग करते हैं वो सदारे रहा करते हैं जो पोधे फूलों का त्याग करते हैं वो हमेशा सुगंदी तरह करते हैं लेकिन कुछ बनस्पती ऐसी है जो त्याग नहीं करती जोड़ जोड़ के रखती है दवा दवा के रखती है जमीकंद आलू प्याज, कांदा, लैसन ये जमीन के अंदर है ना ये अपने फलों को छिपा के रखते है जमीकंद धर्ती के अंदर दवा रहता है जब भी उखाड़ा जाता है जड़ से उखाड़ा जाता है लेकिन आम का पेड़ कभी जड़ से जो दवा दवा के रखेगा जड़ से उखाड़ा जाएगा वो जो लुटाते रहेगा वो हरा भरा खड़ा रहा है जमी इसलिए तो जेनी लोग नहीं खाते आलू प्याज लेसन कांदा नहीं खाते क्योंकि वो छिपा छिपा के रखते दवा दवा के रखते अब जब भी आलू निकलेगा तो बोलो फल तोड़ा जाएगा या जड़ से उखाड़ा जाएगा ये जड़ से लुटाते रहो लुटाते रहो जो लुटाता है वह लोट कराता है मन में सद्दा भक्ती लेकर जो तूदान करेगा उपर वाला तेरा खजाना रातों रात भरेगा उपर वाला तेरा खजाना रातों रात भरेगा लगे कापुने हाथ बता तू देना कब सीखेगा बुड़ापा आ गया कभी दिया ही नहीं लगे कापुने हाथ बता तू देना कब सीखेगा रोज वो तेरी लेन देन की खाता वही लिखेगा और कैसे भुना सकेगा रे पगले जब जमा ही कुछ न करेगा उपर वाला तेरा खजाना रातों रात भरेगा उपर वाला तेरा खजाना रातों रात भरेगा जो लुटाता है उस पर लोट लोट करके आता है वो जो दवाता है वो जड़ से उखाड़ा जाता है ध्यान दखी मानिवार उत्तम त्याग का दिन है दान का दिन है आदमी को दोनों हाथ से दान देना चाहिए आप सबने शुना अनुग्रेत हूं भगवजनेन महार्चना का कारीक्रम दोने माजे दोने माजे दोने माजे दोने माजे चलिए कल का कल क्या बताया था यूरिवीजन माइक पहुंचाओ यूरिवीजन व्यक्ति को देखो व्यक्ति को देखो व्यक्ति को देखो ये बारे में बताया और चोटी जीद को बड़ी सब्सक्राप मत समझना और अच्छे चीदों अच्छे चीदों को महतोदोगा अच्छे चीदों को महतोदोगा बस माई एक चालू करो वहां से आदा तुन से नफरत करो गलत आद्तों से अच्छी आद्तों से नहीं करना और कोई एक दूसरे को नहीं समझोगे तो कशाय बढ़ेगी इसलिए समझ ये एक दूसरो को बोलो तुम तो थे ही नहीं बोल कहा सराय मैंने लिख लिया था हमार अज़ बात में कॉपी छोटी जीत को बड़ी सफलता मत समझो लड़ाई जगड़े में जीत कर कोई आवार्ट प्राप्त नहीं होगा केवल जो उप्योगी होता है उसे ही दिमाग में धारन करें अच्छी बातों को महत्व दीजे मैं इन चीज तो कोई बूल नहीं रहा है जिस पर हुई थी किलास हम भूलते क्यों हैं किसी भी चीज को क्यों भूल जाते हैं जो चीज इंपॉर्टन है उसे कभी नहीं भूलना चाहिए उसे महत्व पूर्व देना चाहिए जो चीज इंपॉर्टन है उसे भूलते हैं हम जिसे महत्व देते हैं उसे नहीं भूलते हैं और जिस चीज को महत्व नहीं देते हैं उसे भूल जाते हैं इसलिए कुछ दिन वाद उसको भूल जाते हैं और जिसे महत तो देते हैं वो हमेशा याद रहते हैं कितने दिन से पढ़ाई चल रही है लिखाई तुम्हारी पढ़ाई लिखाई कितने दिन हो गए आठ दिन में क्या सीखा यह मत पूछो क्या सीखा कशाय चर्चा किसकी चल रही थी कि हमें कशायों को जीतना है यह कशाय हमारों लुग नुकसान पहुचाती है किस तरह से नुकसान पहुचाती है भाई भी हमने बताया था जैसे एक बच्चे को बहुत गुसा आता था बाद बाद पर गुसा आता था बच्चे को क्या हमें भी आ सकता है बाद बाद पर गुसा जब गुसा आया क्रोध आया तो वो से कंट्रोल नहीं होता था आवेश भड़क जाता था ऐसा होता है सब के साथ होता है तो अपने पिता के पास पहुचा कि मुझे गुसा बहुत आता पिता भी उससे बहुत परिशान थे तो पिताजी ने उसको एक कील से भरा हुआ थेला दे दिया कील जानते हैं क्या बोलते हैं कीला मात्रा लगा दो तो मराटी कीला कीला याने बड़ा वाला कील माने छोटी वाले तो उसको कील से भरा हुआ एक थेला दे दिया कि बोले वेटा तु गुसा कर हम तुझे मना नहीं करेंगे बहुत गुसा कर जितना करना उतना कर ले जितने जोरों से करना है उत्ती गुसा कर ले उसके घर के पीछे एक लकड़ी की दिवार थी उसने काया कि जब भी तुझे गुसा आए इसमें एक कील ठोंक दिया कर जब भी चाहिए दसवार गुषा आए पचास बार आए सो बार आए गुषा आया और जाके उसमें एक कील ठोंक देना उसने का इससे क्या होगा बोले कुछ भी नहीं होगा तो बस कील ठोंक जाए गुशा आया वो जाके एक केल ठोक दे अब कभी कभी दिन में दस बार गुशा आया तो उसे दस केल ठोक ना पड़े इमानदा था तुमारे जैसा बेमान तो था नहीं कि हम पढ़ा रहे तुम भूल जाते हो वो याद रखता था तो गुशा मिटाने के लिए पहले तो इमानदारी बहुत जरूरी है कशायों को जीतने के लिए इमानदारी बहुत आवश्य है तो वह जाके केल ठोकता आ जाता एक दिन उसने बीस केल ठोक दे बीस बार गुशा आया दूसरे दिन उसने पंदरा केल ठोके तीसरे दिन दस कील ठोकी चौते दिन फिर बीश ठोक दे गुस्सा तो कम जादा होते रहा है एक दिन वो तंग आ गया यार यह जब गुस्सा करो तब कील ठोकना पड़ती है यह बहुत दिक्कत वाला मामला है कभी-कभी भूल जाए तो उसे साम को याद करके उतने कील ठोकना पड़ती थी कितनी वार गुस्सा किया तो बारवार ठोकने से वो परेसान हो गया उसने सुचा यार बारवार कील ठोकने से अच्छा गुस्सा ही छोड़ दो ना गुस्सा होगी और ना कील ठॉंकने मुझे जाना पड़ेगा धीरे धीरे उसने किस डर से कील ठॉंकने के डर से क्या छोड़ दिया गुस्सा छोड़ दिया लेकिन अब गुस्सा ऐसे थोड़ी छुट जाता तक तुम कल से कील ठौकने लगो और छूट जाए लेकिन उसे घुस्षा तो उसके लिए जंज़ट था उसी दूसरा जंजट और समप दिया कि तुझे एक कील ठौकना है हम तुझा नहीं करेंगे कि क्रोध मत करो कुप करो एक कील पीछे ठौका उसने कील ठौक दे एक समय आया कि उसकी कीलें कम हो गई 20-25 से 2-4-5 बच्ची उसने का यह भी मैं बंद कर दूँगा कील ठोकना उसने बंद कर दूँगा अब पिताजी के पास आया कि पिताजी मैंने कील ठोक दी अब जादा नहीं पिताजीन का एक काम करो एक कील कैसे ठोकते हो तुम बोले जब गुसा आता है तब उसको मैं कंट्रोल करता हूं अभी तो कील इसलिए ठोकी की इतनी वार मुझे आया तो बोले आया या रोका बोले भी रोका तो नहीं आपने कहा था जब गुस्सा आये तो एक कील ठोक देना तो मैं ठोक के चलाता हूँ बोले अब जाओ अब जब गुस्सा आये और जिस समय आप उसे रोको एक कील निकाल ले ले जितनी तुमने ठोकी एक कील रोज निकाला लेकिन कब निकालना पहले तो किसलिए कील ठोकी कि कब कब गुस्सा आया दूसरी वार किसलिए निकल वार रहे है वो कंट्रोल आया और रोका पहली वार में रोका नहीं था आती थी काउंटिंग कर देता था लेकिन जब उसको दूसरी वार भेजा कि अब गुस्सा आए और उसे आपने कितनी वार रोका है इस क्रोध को कहते धीरे धीरे उसने दो चार आट दिन में एक दिन में तो होता ने सारी कीले निकाल दी कि अब जब भी गुस्सा आता है पिता जी मैं उस पे कंट्रोल कर लेता हूं पिता जी ने का पूरी कील निकल गई यह ओले पूरी निकल गई ओले चलो अब हमारे साथ पिता जी ले गए उसको उस बोर्ड के पास और बोले कि कि अब ये देखो क्या हुआ होगा बाद होल हो गए ना छेड हो गए ना पुपीताजी ने का देखो ये क्या है वोले होल हो गए बुले होल क्यों बने गुसा आया तुमने हतोडी मारी होल बन गए फिर उसके बाद आपने गुसा रोका और कील वाहर निकाल ली लेकिन एक बात ध्यान रखना आप लोग भी इस कहानी से कील गुसा की है आप लोग थोड़ी दिर बार निकाल भी लेते हैं लेकिन इससे सबसे बड़ा नुकसान य होता है कि लग भी जाएगी निकल भी जाएगी लेकिन जो दीवार खराब हुई है वो अच्छे होने वाली नहीं है वो दीवार खराब ही रहेगी आपने गुसा आप कियते हैं आम गुसा कर लेते हैं फिर माफी मांग लेते हैं आप कितना भी माफी मांग लो कितना भी कु यदि आप किसी के प्रती गलत तरह से पेश आए हैं तो आपने सामने वाले के दिमाख में सौरी बोलने के बाद भी क्या छोड़ दिया है होल छोड़ दिया ना यह ना वो जो होल आपने छोड़े हैं बो रिस्तों जैसे उस होल ने डिवाल को खराब किया है वैसे यह होल ग्रोध का होल कसायों का होल आपकी इमेज को खराब करता है आपके मन की दिवार को खराब करता है आपके रिस्तों को खराब करता है यह कहानी मैंने इसलिए सुनाई कि जो मैंने पढ़ाया है आठ दिनों गए उन आठ दिनों में जो अपने सुरुआत की थी कि हमें अपना जीवन कैसे बनाना है कैसे जीना है उसमें आपको इस कहानी को याद रखना है समझ में आ रहा कि मैं कितना भी सौरी बोल दूं कितना भी अच्छा बोल दूं कितना भी उस पे कुछ कर दूं लेकिन बो निशान बन गए तो बन गए इससे हमारी इमेज खराब होती है तो गुष्या करना भी हमारे लिए नुक्षान दायक है गुष्ये से मतलब कोई भी कशाए क्रोद, मान, माया, लोग अपने इतने दिन से क्रोद कशाएं के लिए तो सोच रहे हैं दूसरी बात जो अभी उनने बताई मैंने बताई थी न कि अम एक दूसरे को समझते नहीं है इसलिए कशाए पैदा होती है समझने का प्रयास करें मैं आपको आज तीन चार ऐसी कहानी सुनाओंगा कि वाकी मैं सब पढ़ा चुका हूं उस कहानी इसलिए सुनाओंगा कि इस कहानी से जो जो मैंने आपको आज दिन में पढ़ाया है उसे आप याद रखें सूत्र याद रखना कठिन होता है चोटी-चोटी कहानियों को याद रखना सरल होता है अब क्या होता है जब ये रिष्टे खराब हो जाते हैं जो हमारी विचार खराब हो जाते हैं उसके बाद हमको पश्चाताप होता है क्यों होता है पश्चाताप हमारी लापरवाही से हमारी उदासीनता से हम जो केरलेस होते हैं उससे पश्चाताप होता है एक आदमी रिटायर्ड हुआ कारपेंटर था लकडियों के मकान बनाता था बहुत सुंदर सुंदर तो क्या हुआ वो रेटाइड हो गया जिस के यहां काम करता था उसने का कि अब काम खतम है लेकिन आप सोचिए जब कोई रेटाइड होता है सेवा नर्वित होता है उस समय उसे कैसा लगता है कि बता ही फिलिंग सब यहां बैठे हुए कि खुशे होती ना कि अब मेरा काम हो गए अब मैं फिर ही बहुत कर लिया में जीवन में अब मैं खुश हूं आनंदितू इसका तो दुख होता होगा कि अब तनका मेरी आधी हो जाएगी लेकिन काम से उसको मुक्ति मिल जाती अब कोई व्यक्ति यदि रेटायर्ट हो गया उस सेवा नुर्वत हो गया अब उस व्यक्ति को वो जाने लगा बड़ा खुस हो के सबसे चमायाचना करली की अम्में जाता हूं अब उसका मालिक आया बुले यार तुमने बहुत अच्छे अच्छे घर बनाए इतने सुंदर सु सेवा से बहुत प्रभावित हूं लेकिन आज आप सेवा नुर्वत हुए आपने जो भी जिन्दगी का टार्गेट बनाया था वो हाशिल कर लिया आप सफल हो गये अभी काम करो बोले तो फे मैं जा रहा हूं अपने गाउं बापिस जाओंगा वहीं रहूंगा समास सेवा करूंगा धरम ध्यान करूंगा बड़े आनन से रहूंगा अब मुझे किसी भी चीज की जरूवत नहीं है मेरे बच्चे साव अपने अपने जगह पर परियाप्त हैं खुश हैं जहां पर हैं मैं भी अब खुश रहूंगा लेकिन उसके वह उसने उस से कहा कि तुमको अभ रुखना पड़ेगा अरे मैं तो रिटायट हो गया मैं तो सेवा अंदर बेथ हो गया अब क्यों रुकूंगा बुले नहीं रुको देखो तुम बहुत अच्छे कलाकार हो बहुत अच्छी तुमारे अंदर कला है तुम एक काम करो जाने से पहले एक मकान और बना तो उसमें चाहे दो महीने लगें चाहे तीन महीने लगें अब उधर तो उसके अंदर छुट्टी की खुशी है कि मैं घर जाओं मैं आनंद से रहूंगा मैं काम से बचूंगा अब यहां पर क्या क्या दिया गया कि एक मकान और बना दो अब वो व्यक्ति क्या करेगा मकान तो बनाएगा न से किसे बनाएगा इंट्रेस्ट आएगा उसको उतनी खुशी आएगी उसको उतनी रुची से बनाएगा ने तुम होते तो क्या करते मैं होता तो भाग जाता अब छुट्टी हो गई जैसे अभी किलास से भगने के चक्कर में हूं कि क्या करते आप उस समय की अपनी भावनाओं को व्यक्त करिए कि आपकी छुट्टी हो गई आपने सब सामान पेक कर लिया आपको जाना है और अंत समय में कह दिया कि अभी आपको तीन महिने और रुकना है बताए डाक्तर साथ क्या करते आप उस समय जो एक मकान का और आडर मिला उसमें पैसा नहीं मिलेगा बनाना है कैसे बनाओं अभी तो रिटार होने के बात भी बहुत गवर्मेंट के सर्विस दे वांट एक्स्टेंड पैसा एक्स्टेंड हो सकता है अभी हमारे प्रोफेसर वागे लोग होते हैं हूँ सकता है व तो वो क्या फिल करेगा तो बनाना ही पड़ेगा उसको सको उपर से अडरर कैसे बनाएगा देखो मैंने पहले दिन का आता ना कि चाहिए वाली बात अपन को करना ही नहीं है हो ना क्या है उसकी बात करो क्या करोगे आप नाराज गिस है मतलब उसका पूरा इंटेंशन नहीं रहेगा उसके अंदर लेकिन मकान बनाएगा मकान बनाएगा मगर व ऐसे बनाएगा कि बनाया और निक बनाया इसी साब से बनाएगा दो महीने का काम कितने महीने में निप्टाएगा एक महीने के अंदर निप्टा देग बोलो क्या बोल रहे है नेरे कुछ निस्क्रिय कर दिया आप बुद्धे काम करो तो काम नेरे शाथ चाल नहीं वो तो घड़बड हो गए ना निस्क्रिय करने की बात के रहे हैं फिर से काम करो ने दो महीने बाद रिटार्मेंट दे देते हैं सही बात कह रहे हैं तो उस समय आप कैसे बनाओगे अच्छा निवन शक्ता पक्का बनेगा मगर बनेगा पाईले सरीकार नहीं बनेगा यूप काम पर भाविश्टी नहीं देगा अधे अच्छा समझ नहीं रहे मेरा पक्का का मतलब तुम जो कह रहा है वो सही है और कोई महलाएं बता सकती क्या करोगी फिर आप क्या करोगी प्रेक्टिकली क्या करोगी क्या वो काम दिल से करोगी या बिना मन के करोगी कि चलो अपने काम करें कि बहु बहुत अच्छा काम करती अच्छी है उसके पीहर वाले लेने आ गए टिकेट भी कनफर्म है कि आज जाना है है रिजर्वेशन है वो सासु कह दे कि नहीं दो दिन बाद जाना है थोड़ा सा ये काम कर लो अब उस समय आप क्या करोगी भन बनाओगी कि क्या है हमारी पुरी तैयारी हो गई टिकेट बन गई जाना है कह रहा है मेरी बीबी होगी तो मावारत मत जाई कि नहीं मैं तो जाऊंगी चाहे कुछ भी हो जाए अरे चले जाना दो दिन तो और रुख जाओ थोड़ा सा ये काम कर लो फिर क्या होगा मन खराब होगा कि नहीं होगा अब डर से दवाव से वो रुख जाए लेकिन उसका मन कैसा होगा खराब या तो पहले से तैयारी नहीं कराना थी करादी तैयारी जाने का समय हो गया उठने लगी गाड़ी पे बैठने लगी रुखो अभी नहीं दो दिन और रुख जाओ उ वे समय इतनी दुश्मन लगती है वो सांस, इतनी दुश्मन कि या मैं इतने मूट से तो जा रही हूं, और तुने एकदम से मुझे ब्रैक लगा दिया, या पहली भोल देती कि दो दिन बाद जाना, अब उस घर में शान्ती होगी या अशान्ती? अशान्त होगी न ऐसा हम लोग करते हैं कि नहीं करते हैं अशान्त हो जाएगा अब उसके अंदर कशाए पैदा होगी या नहीं होगी गुसाएगा जुझलाएगी मन खराब होगा तो ऐसे उस आदमी ने बे मन से जो दो महीने का काम डेड़ महीने में करके रख दिया ना अच्छी कार्विंग की न उसमें उसने अच्छी दरवाजे लगाए ना बहुत सुंदर बनाया अब उसने जाके मालिक को कहा कि जो दो महीने का काम था वो मैंने एक महीने में करके किसा बनाए तुम तो बहुत अच्छा मकान बनाते थे मुली वाई हमें तुम्हारे हाथ जुड़ रहा हूं पेर पड़ा जैसा भी ठीक है मुझे यहां से जाने दो धर्वाजा लगा लॉक लगा और उसने पूरा कंप्लीट करके वह मकान बिना मन के खीज के गुस्से में ए उस बोस्स ने कहा कि तुने जाते जाते भी महनत की है मैं तुझसे बहुत खुश हूं यह मकान मैं तुझे देता हूं अब क्या होगा बताई अब क्या होगा यह मकान मैंने अपने लिए नहीं किसी के लिए नहीं खुश होकर तुझे गिप्ट में देने के लिए बनवाया है इस मकान में आज से तुम रहोगे अब क्या होगा उसने दे दिया कि तुमे मकान की इसको अब आप समा ली आप रखिए वो अंदर से घबडाएगा और बोलेगा मैंने इत्ती बड़ी गल्टी कैसे की फिर क्या करेगा अब गल्टी उसको होगी अब रोएगा बैठके रोएगा पस्ताएगा अपनी आप में पस्ताएगा Ό, मैंने गल्टी की उसे पता होता कि ये मुझे ही मिलेगा तो और अच्छे मन लगा कर्याएगा एक महीनी का काम कितने महीने में करता चार महीने साल भर भी लगा देता, इतने सुन्दर सुन्दर चीज लगा था, लेकिन उसे पता नहीं था, कशाएं कैसे बढ़ती है, पता नहीं होने पर बढ़ती है, यदि पता हो, तो आदमी कशाएं नहीं बढ़ाएगा, समझ में आ रहा है, हमारे अंदर बुरे विचार क्यों आते ह क्योंकि हम सामने वाले को समझते नहीं है, समझ में आ रहा हमारे विचार गलत, नेगेटिव थिंकिंग क्यों आती है, क्योंकि हम सामने वाले को समझते नहीं, इसलिए गल बढ़ता है, समझ में आ रहा, जो कशाएं बाला पार्ट पढ़ाया था, क्यों आती हमारे अंदर किसाए क्योंकि हम साथ सत्य को जानते क्या जानते हैं पन सत्य को कुछ जानते क्या हुने वाला क्या होगा इसका रिजल्ट क्या होगा इतना यदी कोई जान ले तो फिर उसके अंदर खराब विचार आएंगे नहीं किसाए करेगा नहीं अंजान अबस्ता इसलिए तत्वार स अग्यात भाव तद्विशे शाथ लिखा है ना तो अग्यात भाव से सबसे ज़्यादा अग्यान दसा में और आप कैसे बचते हैं कि हमने तो अंजान में किया इसका क्या फल मिलेगा अंजान का फल क्या मिला जो मकान बहुत सुन्दर बनाना था कच्रा बना लिया अब वो कास में ऐसा हो जाता कास में ऐसा बना देता थोड़ी सी आलस नहीं करता थोड़ा सा अच्छे से बना देता मन से बना देता अब सोचिए उस आदमी ने दूसरों की मकान तो मन से बनाए लेकिन अपना मकान कैसा बना लिया बिना मन का बना लिया अब कास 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 क समझ में आ रहा है तो कभी कभी हमारी इस इसलिए इसका इस कहानी से क्या अपने को सीखना है कि हमें कोई भी कार्य बिना मन के नहीं करना चाहिए वरना एक बार क्या हुआ एक भक्त था भगवान बैठे न उनका सेवत था जाड़ु आड़ु लगाता था मंदिर में गरीब था पुझा पाट कर लिया जाड़ु लगा दी साफसपाई कर दी अब हुआ क्या कि एक दिन उसकी मन में नहीं जानी क्या आया उसने क्या भगवान तुम मंदिर में रोज वेखे रहते हो बहुत पोजिशन पोई एक सँ तुमारा मन नहीं होता कि या से निकल या से दोड़ा बाहरार आर्कोंके जानगा यह दिनमंडा बैठे रहते हो 24 गंटे आज जी केड़ा था पारस मेरे से सबेर कि आप बोर नहीं होते दिन भार एक ही कमरे में रहते हो वहां से उठे यहां आ गए यहां से उठके वहां चले गए तो बोर तो होते होगे मैं नहीं होता हूँ भगवान से का कि आप बोर नहीं होते एक ही जगह बैठे रहते हैं एक्षन भी बोई है इतने भक्त आते हैं जाते हैं ना किसी से बोलते हो ना किसी से बात करते हो तो एक काम करो भगवान ने का बोल क्या काम बुले एकाथ दिन ऐसा करो कि तुम मेरा काम करो और मैं तुम्हा जैसे beneath a जैसे बन जाओ भगवान ने का देख्षट कठिन वह बहुत कठिन घा भबho ô एक दिन आज प्लीज आप मेरा रॉल अदा करोर में आपका रॉल भगवान ने का देख तू गड़बड मत करना बोले नहीं बोले एक काम कर भविष्य में क्या होगा ये तो सब मैं जानता हूँ किसका क्या होगा लेकिन तू नहीं जानता तू नकली भगवान बनके बैठ दाए एक काम करना बोले क्या बोले किश भी हो तू यदि मूर्थी बनके बैठेगा भगवान बनके बैठेगा कोई कुछ भी कहे तू बोलना मत कुछ भी कहे तेरी आरती होता रहे तो कुछ मत बोलना गाली दें तो कुछ मत बोलना तू बिल्कुल बैठे रहना ऐसे देखते रहना सबको कुछ भी मत करना कोई अच्छा करे तो भी मत बोलना बोले ऐसा कैसे बोले देखो मैंने ही बोलता ना मैं सांथ बैठा रहता हूँ तो बोले कैसा भी ब्यक्ति आए तुमको कुछ भी बोलना नहीं कोई भी निर्णे लेना नहीं उसने का भगवान ठीक है बैठ जाओंगा एक दिन की तो बात है तो भगवान ने का एक काम करो तुम बैठो बेधी पर उसको मूर्ती बना के बिठा दिया और भगवान निकल गए थोड़ा बारामती घूमने के लिए कि बोले हम आते घूमके तुम यहां आराम से बैठो अब देखो घटना केसी घटी अब बैठ गया हो भगवान बनके लोग आके घंटा बजा रहे पूजा कर रहे माला चड़ा रहे अरग चड़ा रहे वोले कुछ भी हिलना नहीं डुलना नहीं बोलना कुछ भी नहीं चाप देखना बार बार बात याद आई गवान नेका चुबेठ ना गवान नेका चुबेठ ना भगवान नेका कोई अक्षान नहीं लेना वोलेठ ठीक हैं अब क्या हुआ वहाएक बहुत बड़ा आदमी आया आकि वो यह जाने नकली असलिए उसने तुम देरको प्रनाम दे दू उसका परस चुड़ गया आवाज लगा फिर उसे याद आए कि नहीं भोलना कुछ बोले यार दे दो यार उसका परस अभी सारा भी नहीं कर सकते किसी को भगवान बनके बैठ गए भगवान बनना बहुत कठिन काम है तो बोले यार मन ही मन इतना उतल पुतल हो गया उसको किसी भी तरह यह परस मेरा उस तक पहुंच जाए विचारे कर देखो दुखी होगा परस यहां रह गया इतना सोची रहा था कि यह गरीब आया गरीब आदमी आया तो उसने आके भगवान की पूजा पाट की भक्ति की भगवान बहुत गरीब हूं मेरे पास खाने को नहीं है बीमारी है मेरे पास दवाई का पैसा नहीं है अब भगवान यह भी नहीं किया रहे कि परस उठा दे बोलना कुछ भी नहीं परस पड़ा है लेकिन सर्त क्या है कि बोलना कित्ता कठेने बगवान मनना बोलना कुछ में चुप चाप बैटा रहे देखता रहे क्या अब इसे लगा कि चौर मेरे मंदिर में चौरी कर रहा है उठाके ले जा रहा है अब क्या करे एक मन तो इसका है कि उसादमी को बुला के परस दे दो दूसरा हो रहा है यार पुलिस वाले को बुला के इसको पकड़वा दो लेकिन भगवान जी नियम क्या दे गए कितना कठिन है मौन हो जाना घवग बनना आसान है बहुत कठिन काम है बोलना मर्ट अब और गरीव ने परस रखा तोडि देर भाद एक वियापारी आया, जो विदेश में जा रहा था बैपार करने के लिए जहांज में माल भरा भगवान से बोला कि भगवान मेरा ख्याल रखना मैं बैपार करने जा रहा हूँ और कमा के लोटूंगा बस मेरा ध्यान रखना अच्छे से मेरी याट्रा हो जाए अब भगवान हाँ भी नहीं बोल पा रहे और इतने में वो लोटके जाई रहा था कि पहला विजनिस्मेन आ गया उसने अपने साथ पुलिस लाया और उसने कहा रहे मेरे जाने के बाद ये आया इसके पास परस है आरेश्ट करो इसको बंद करो अब भगवान क्या भगवान को मालूम है चोर कौन है लेकिन किसको आरेश्ट कर लिया उसको आरेश्ट कर लिया वो बिदेश स्यात्रा में जा रहा था उसको पुलिस ने पकड़ लिया जेल ले जाने लगी अब भगवान से तो अब नहीं रहा गया या तो बहुत बड़ा अन्याय हो गया परश चुराने वाला तो दूसरा ले गया परस इसका गिरा जेल कोई और जा रहा रहा राम रहीं जेल कोई और जा रहा यह क्या होगा अब उथल पुथल मच गई बोलो यदि आप होते तो क्या करते चुपचाप बैठे रहते उसने कहा या अब सब्र का बांध मेरा तूट गया उसने कहा है अधर अब अरे लोगों ने कहा मूर्ती बोल रही भगवान बोल रहे इकटे हो गए लोग गजब चमतकार हो गया वोले इदर आओ इसको क्यों पकड़े बेकसूर को इसने तो कुछ भी नहीं किया है मुझे मालूम है पर्स कौन उठाके ले गया बोले कौन इससे पहले गरीव आया था वो पर्स उठाकर के ले गया भगवान का जा उसको बगड़ो इसे छोड़ो पुलिस गई उसे पकड़ा अंदर किया उससे पर्स वापिस लिया और इसको जो बिदेश चा रहा था इसको छोड़ दिया अब साम को भगवान जी असली वाले लोटे क्या हाल चाल बोले भगवान जो तुमने नहीं किया वो मैंने करके दिखा दिया बोले क्यों तुम्हारे यहां से तो तुम नहीं पकड़वाते हो और मैंने चोर को कभी कभी तो भगवान तुम नहारी मूरती चोरी चली जाती है तुम कुछ नहीं बोलते हो लेकिन मैंने चोर आज मैंने बहुत अच्छा काम किया अपनी जिन्दगी में यदि मैं नहीं बोलता तो असली चोर तो बाहर घूमता और जिसने चोरी नहीं की बो जेल के भगवान ने का तू बोला क्या बोले ह 눈물 कि उन्हें सब तो भगवान नी बन सकता है। मैंने का था ना कुछी भी हो बोलना इता भी इल्एहरस नहीं रख सका तो उसने का कि उन्हें कुन सब क्लत्व कर दिया तूने सब्वेॉइंत कर दिया रे दोने उतना पाप ने हमें भी एसे ही लगता है या हम अच्छाे काम कर रहे हम पुण्न कर रहे हैं लेकिन बंदकाय का हो जाता है पाप का उस ने कहा कि देखो मैंने कोई गलत के अच्छा किया है भगवान ने का तूने तूं ने सब गड़़ कर दाली है तू भगवान मिने के लायक नहीं है, तो उसने का मैंने क्या किया, बोले पागल, जो पहला आदमी आया था, जिसका पर्स, देख तो मैं वहां से भी रहा था, कि असली भगवान तो मैं ही हूँ, तो तो नकली बनके बैठा है, जो पहला आदमी आया था, बोले आया था, तो बोले उसका पर्स गिरा था, बोले हाँ गिरा था तुने तुरे अंदर क्या आई मेरे अंदर उस पे बड़ी दया आई की विचारे का पर्स है उसको बापिस लोटा दिया जाए भगवान ने का बस यही दया करके तुने गड़बड किया है बोले क्यों? बोले इसलिये कि जिसका पर्स गिरा है वो नंबर बन का फ्राण अदमी है चोर है, बदमास है, उचका है लोगों को लूटता है, शोशन करता है और आज उसका पर्स गिर गया और तुने उसकी सहायता कर दी बोले क्या मतलब? बोले इसलिए उसका पर्स गिरा था एक गरीब के पास गया था बोल उसके नमबर दो का काम था गरीब के पास जाता मेरे चरणों में गिरा था तो बोल उस गरीब की एक्षा पूर्ती होती दवाई कराता, इलाज कराता और इसका थोड़ा सा पाप कम हो जाता धुल जाता तुझे क्या ज़रुवत थी बोलने की बोले उस नंबर दो के बेइमान का पर्स एक गरीब के पास जाता गरीब बहुत खुश होता बहुत आनंदित होता उसके बच्चे का जीवन बन जाता बिचार करिये तो तुने उसे पर्स दे करके बहुत बड़ा गरवर कर दिया तो बोले गरीब देखो गरीब बड़ा इमानदार था बड़ा धर्मात्मा था पापी का पर्स किसके पास आ रहा था पुन्यात्मा के पास पुन्य में लगता उसको जीवन मिलता तुने ये गड़बड काम किया है तो बोले कि बाबा फिर जूट तो हो जाए जूट का है को वो तो उसने गड़बड किया गलत किया है उसका परस घरीब के पास जाना था बिचारे का पाप धुल जाता इसकी जिंदगी बन जाती तो बोले और क्या गड़बड हो गया बोले वो जो तुने वहाँ जो जेल जा रहा था उसको रोका है वो जो ब्यापारी आया था उसे पुलिस पकड़ दी उसे रोक के तुने गलती कर दी बोले मैंने क्या गलती कर दी बोले आज वो जिस जहाज में जा रहा है समुद्र में तूफान आने वाला है उसकी जहाज में छेद होने वाला है और वो जहाज डूबने वाला था देख यदि वो जेल चला जाता तो आज मरने से बच जाता लेकिन तूने उसे जेल से बचाया और मौत के मूँ में ले जा करके डाल दिया विचार कर उसकी जिन्दगी तुने बरवाज कर दी है ध्यान रख यदी वो जेल से बच जाता ध्यान रख उसकी बीवी बिद्वा होने से बच जाती उसके बच्चे अनात होने से बच जाते देख तुने ये सब गड़वड किया है विचार कर सोच मानिवर एक बात ध्यान रखो इस कहानी से एक सिक्षा लीजिए एक ही सिक्षा लो जादा होशियार भनने की कोशिस मत करिये जादा चाला की दिखाने की कोशिस मत करिये देख यदि गरीब को पर्स मिलता गरीब सुखी होता उसका पाप कटता ये मरने से बच जाता लेकिन तेरे एक तुरंत निरने लेने से तीनों की जिन्दगी खत्रे में पड़ गई तीनों का जीवन वरवाद हो गया इसका मतलब इतना ही है कि कभी-कभी हमें कशायों को जीत तो कभी-कभी हमें ऐसा करना चाहिए कि जो हो रहा है उसे चुप-चाप देखना चाहिए तुरंत निरने नहीं लेना चाहिए तुरंत जादा ग्यानी बनने की कोशिस नहीं करना चाहिए जादा होश्यार बनने की कोशिस नहीं करना चाहिए समझना चाहिए क्योंकि हर व् भुश से अंजान है भरतमान कोई जानता है तो केवल भरतमान की जानकारी से हम अपने भविश को नहीं शुधार सकते है तो इस कहानी से आपको यही सीखना है जो मैंने आपको कशाय वाले प्रतिदिन पाट पढ़ाए हैं आप पंपने पलटोगे ये कहानिया सब में जाकर फिट बैठ जाएंगी पहली मैंने कहानी आपको बतलाई ध्यान रखना हमारे कसाए करने से फिर रिलाइज करने से सौरी बोलने से प्राश्चित करने से कीले तो निकल जाती है लेकिन दीवार खराब हो जाती है हमारी image खराब हो जाएगी हमारे संबंद खराब हो जाएगे दूसरी बात जो मैंने आपसे बतलाई वह इतनी ही बतलाई कि कोई भी निर्णय ततकाल ना ले दूसरी बात जो मैंने आपको समझाई है वह इतनी कोई भी काम कोई भी कार्य घर में बे मन से नहीं करना चाहिए बरना उसका नुकसान हमें ही भुगतना पड़ता है बिना मन के मकान बनाया वोई मकान उसको गिफ्ट में प्राप्त हो गया फिर उसे पश्याताप करना पड़ा फिस उसे पस्ताना पड़ा तीसरी बात कसाईयों को जीतना है जो हो रहा है उसे धैरे से देखें इसको भगवान महावीर ने समता भाव कहा है समझे मैं आ रहा समत भाव क्या होता है जो भी घटरा है उसे शांती पूरवर्ग देखने का प्रियास करें जो भी होता है दुनिया में बुरा कुछ नहीं होता, जो भी होता है वो सब किस के لिए होता है, अच्छे के लिए होता है, यदि आपको کश्ट भी पड़ा है तो उसमें कहीं अच्छाई छुपी है, आपका अपमान हुआ है उसमें कहीं अच्छा ही छुपी है आप लग रहा है कि सामने वाला करोड कर रहा है अब एक बात बताएए ये कमठ का जो क्रोड था पारसनाथ के लिए फैदे वाला था या नकसान वाला था बोले कैसा था फैदे वाला हमारे जीवन में यदि बुरे दिन नहीं आएंगे अशुब दिन नहीं आएंगे हम अपने आपको कभी भी समहाल नहीं पाएंगे आपसे इतना ही आग्रह है जो दो-तीन बात हैं मैंने आपको एक चीट और कहके समाफ्ट करते हैं परोबकार जरूर करो कशायों को कम करना है आत्मा को निर्मल करना है परोबकार जरूर किया एक मेला थी उसकी पास एक बहुत बड़ी गाड़ी थी और वैं गाड़ी लेकर मुंबई की सड़कों से निकले जमा जम बारिस आगई बरसाथ हो गई अब वो देख रही है कि ये गाड़ी मैं खरीद तो सकती हूं लेकिन सुधार नहीं सकती हूं खड़ी हो गई गाड़ी लेकर साइड में एक व्यक्ती वहाँ पर देख रहा था कि ये महला थोड़ी परेशानी में है थोड़ी कश्ट में है चल करके अपने को हेल्प करना चाहिए गया जैसे ही गया महला घबरा गई कि आदमी मेरी तरब क्यों आ रहा है वो गया बोले मेडम घबराई है मत मैं आपकी गाड़ी सही कर देता हूं उसने का आपसे बन जाएगी भूले हां मैं कोई मेकनिक तो हूँ नहीं लेकिन मैं ट्राई करता हूं कि आपकी गाड़ी को मैं सही कर दूँ उसने बॉनट खोला थोड़ा बहुत सही किया गाड़ी स्टार्ट हो गई उस महलाने क्या किया होगा हुं थेंक यू और उसके बाद पैसे निकाले होंगे सब कहानी तुमको मालू मैं आगे कि उसने पैसे निकाले और कहा कि आप ये ले लीजिए उसने का नई मैडम मैं कोई गाड़ी सुधारने वाला नहीं हूं कि इसके पैसे लूँगा मुझे कोई जरूवत नहीं इन पैसों की बस एक एक फीस आप मुझे मेरी दे दो यदि आपका मेरे प्रती दया और अच्छे भाव बने हैं कि मैंने हेल्प किया है तो आपके लिए थोड़ी सी मानवता है तो एक नियम ले लो बोले क्या कि तुम भी किसी की हेल्प करना कोई संकट में हो कश्ट में हो तुम भी किसी की हेल्प करना और मुझे कुछ भी तुम से नहीं चाहिए उसने का ठीक है मुस्क्राई गाड़ी में बैठी चली गई आगे गई तो एक रेस्टोरेंट में गई चाय कापी उसको पीना होगा जो भी पीना होगा जाके उसने गाड़ी खड़ी की क्या देखती है एक लेटी प्रेगनेंट है फिर भी काम कर रही है उसे लगा यार हिंदुस्तान में क्या हो रहा है गर्ववती महला टाइम में इसका हो रहा फिर भी ये काम कर रही है उसे उस पर बड़ी दया आई उसने उसको आडर किया कि कौफी लेका आओ कौफी आई कौफी पी उसने बिल दिया बिल रखा और उसके साथ एक लिफाफा रखा उसे दया आगई उस पर बहुत ज़्यादा वो गई उठकर के चली गई वो आई महला उसने कहा कि ये गरुवती होके काम कर रही तो इसका मतलब इसको पैसों की बहुत ज़्यादा जरूरत है मानिवर वो लेडी आई उसने देखा चेयर को उसकी तेविल को साप किया उसने देखा कि बिल का पेमेंट रखा है साइड में एक लिफाफा रखा है उसने लिफाफा खोला उसमें दस हजार रुपे रखे थे वो महला दस हजार रखकर चली गई उसे उस आदमी का ख्याल आया उसने कहा था मेरी फीस यही है तुम किसी की सेवा जरूर करना किसी की शायता जरूर करना आज उसे लगा कि भले उस आदमी ने मुझसे पैसे नहीं लिये लेकिन आज उस आदमी की प्रेणा से मैंने जीवन में एक अच्छा काम किया है और दस अजार रुपे रखके चली गई उसने लेटर में नोट लिखा उसने इतनी लिखा कि देखो तुम इस अवस्था में काम कर रही हो ये देखकर मेरा मन बड़ा आहत हुआ और मुझे लगा कि तुम्हें पैसों की सक्त जरूरत है वरना इस अवस्था में कोई महला काम करती है क्या ये दस अजार रुपे आप रखो मैं कौन हूँ ये जानने की कोशिश मत करो मेरा एड्रेस क्या है ये पूछने की कोशिश मत करो मेरा फॉन नंबर क्या है ये भी मुझे से मत पूछो क्यों इसलिए मत पूछो कि कभी तुम्हें लगेगा तो हो शक्ता है तुम्हें पैसा बापिस लोटाने आओगी और मैं अपनी सहायता कभी बापिस लेती नहीं हूँ इसलिए आप इसे रखिये और निश्चिंत हो करके अपने बच्चे को जन्म दीजिये वो महला इतनी खुश हुई इतनी खुश हुई आखों में उसके आशू आ गए वह घर गई पती लेटा हुआ था परेशान था दुखी था उसके पास पैसों की बेवस्था नहीं हो रही थी उसका काम नहीं चल रहा था फ्लाप हो रहा था सब काम उसका फेल हो रहा था हर काम उसका वे गई पती लेटा है चिंता में पतनी जाकर बड़ी खुश हुई उसने कहा आप चिंता की कोई जरुवत नहीं, भूले क्यों भूले अब कोई चिंता करने की जरुवत नहीं है, कोई आपको टेंसर नहीं लेना है, अब हमारे पास इतना है कि बच्चे को हम जन्म देशकते हैं डिलेवरी करा सकते हैं आपको कोई टैंसर नहीं लेना उस आदमी ने देखा यह 10,000 रुपे तुझे कहां से मिले उसने का एक महला आई उसने मेरी अवस्था देखी और मुझे 10,000 रुपे दे कर गई उसने मेरी हेल्प की है और उसने अपने नोट में लिखा था, अपने लेटर में लिखा था, कि ये दसजार रुपे मैं तुझे इसलिए दे रही हूँ, कि तू भी अपने जीवन में किसी की हेल्प जरूर करना, ये चैन बना करके चलना, सहायता जरूर करना, जरूरत मंद की, वो जरूरत मुझे ये कहकर दे गई, ध्यान रखना, उस आदमी को पूछा, क्या बोली वो महला, वो ले ये बोली, कि जैसी सहायता मैंने की है, तू भी किसी और की सहायता करना, यही मेरी फीस है, वो आदमी कोई और नहीं, वही था, जिसने गाड़ी सुधारी थी, और कोई फी है, कि मुझे किसी से फीस नहीं लेना, मैं कोई सुधारने वाला नहीं, तुम किसी की सहायता जरूर करना, आप सोचि ये, आप उस लड़के ने, उस महला की सहायता की, पैसा नहीं लिया, आप सोचिए, वो पैसा उसके पास, लोटकर आया या नहीं आया, इसका मतलब है, क इतना भी दूर चला जाए, लोट कर हमारे पास जरूर वापिस आता है, आएगा ही आएगा, किसी भी रूप में आए, वै हमसे दूर नहीं रह सकता है, जरूर लोटेगा, यदि हमने किसी से कसाय मुक्त होने का प्रयास किया है, गुस्सा छोड़ा है, मान छोड़ा है, माया तो ये मान के चलना, मालुक घर में जगडे की इस्तिती है, बिवात की इस्तिती है, और यदि तुमने शान्ती का भाव रखा है, तो एक बात मान के चलना, ये सान्ती, आज लग रही है कि इससे कुछ नहीं होगा, लेकिन ये लोट कर हमारे पास जरूर आएगी, और हमारा व होता है, इस सिध्धान्त पर आप विश्वास रखिये, तो मैंने पहले दिन जो कहा था, कि दो तरह के लोग होते हैं, एक अच्छे लोग होते हैं, एक बुरे लोग होते हैं, और हमें इस परियूशन में क्या बनना है, अच्छा आदमी बनना है, तो ये अच्छी अच्छ करने का प्रयास करिए कि मैं इस बिगड़ते बातावरण में मेरा कोई सहयोग नहीं है क्योंकि मैंने कहा था यदि घर में पांच लोग हैं तो बातावरण बिगाडने में एक का हाथ नहीं होता पांचों का हाथ होता है चाहे प्रतक्ष रूप में हो या अप्रतक्ष रूप में हो चाहे active हो चाहे silent हो आपका हाथ उस बातावरण को बिगाडने में जरूर है और यदि आप उस बिगड़े बातावरण में से अपने को हटा लेते हैं अपने को एक तरफ रख लेते हैं तो ध्यान रखना बातावरण की जो समस्या थी वो डहने लगती है तूटने लगत है और जीवन हमारा खुशियों में परवर्टित होता है आज दुनिया में जो भी चल रहा है वह सब हमारे बिचारों के मार्दियम से चल रहा है तो इतने दिन आपने सीखा पढ़ा समझा मैंने ये पांच छे दिन की चार-पांच कहानियां आपको बतलाई मैंने आप समझ और जो मैंने लिखाया पढ़ाया है उन्हें इसमें फिट करिए एक ही चीज याद रखो कि एक चैन बनाओ आप उसकी हैल्प करें वो उसकी हैल्प करें धीरे धीरे चैन बन जाएगी इस संसार में हर व्यक्ति एक दूसरे की शहायता को खड़ा रहेगा और दूसरों की ज फिलास का सार हम अच्छे विचार देंगे अच्छे विचार आएंगे अच्छी भावना रखेंगे अच्छी भावना लोट कर आएगी कशाय भाव रखेंगे असानती और डिप्रेशन लोट कर आएगा आप सबने सुना है सुबहे से शाधना भी कर रहे हैं पांच बजग दिवाना तेरा, दिवाना तेरा, दिवाना तेरा, वो गया सुबशाम में बरो बरो तेरा, दी प्रणाई एक दो, वो गया तो, आरे पीचे की लाइक भोदेना राओ भाई ये पीचे वाना, एक पर दोनों हाग उदा करके जग गूमिया तारे जरसाना कोई, जग गूमिया जरसाना कोई, तुर तेगु जैसे बाणी काहा, तुर जैसा उंक कारी काहा, मैं सार जग निदा तुरू, तुझ जैसा इंद कारी काहा, जग गूमिया तारे जरसाना कोई, तुर जैसा इनकारी काहा, तुम्ने ये ग्रापो थे часना थोई चरके तारू जंद नियान कार्यस्ताना थोई जंद गुनिया जारेशना कोई आए भीती मिक्ती तानिया नई भनो पक्रिक मान वें टी दगवार धिती आए पणक आई सेर भेन आतों में दिवचले के आंडी गरू आतों में दिवचले के आंडी गरू बादे चम चम आचम चम चम आचम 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 मेधी पगले कर के आरिते करो तो गाजया राम तो गाजया है कर दो कर दो तानी आपने करेंगे वहार शोपे नइसाब का मनवार होगा हांती करें, हांती करेंगे आपने के होगा मत्रमार भुखऩानि शुट्सुर्ड चैनलयो सर्थियायायी तिद विले कि this follow सिते सिते हाई WRPHляется, आटर्याक पैर मत्रमार टीकिती ताट्यन खहुमस्दमतिड्ल आजना लग जाएं किसी दी जिन के राजाए, अब जड़ी पाली उतारे जिहाजा, किसी दी बाबा के आरदी करो, आरदी करो, हाथ को मैं थी पगले के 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 आरदी करो, हाथ को मैं थी कर दो कर दो को दो समें आज़ती सिज़े कईली सुन्मदनी कर संपीचेए बगल केली 30 ची आळबि तूनी भिनीजा तुमरहने दुक्त बूरी परीडा किसी पीओ ःभापा़ आर्शी करूँ आर्शी कर आतों में ठीबकलेजे आर्टी करूंगों बाजे चंचं जाम्यां देवा बाजे कुंदू, बाजे कुंदूू, आर्टों में दीको जले को आरकी करूंगों जूबे बस्तिकर आनंद दराइए ये प्रभु गांग कर दूट है जूद सके जो लोट अजिकान पर सिनाएगा जान जाने के छोड़ अब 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 जूब कराइए आठे पैटे पुझे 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 आसकों में दी कले वे आर लिए के लूँ आठे कौन इस दीशा मेरे के चला है दे दुर्वा पर दुपे बाजे चम जम जम जमत बाजे गुंडिरू बाजे गुंडिरू आतों मैं भी पगले के आर्दी करो मैं ते जोगी ते ते जलाई सारी तुरिया देकर आई मैं दोगी ते जलाई सारी तुरिया देकर आई मेरे मत में तु है बसा ओ पारस आजा दरस दिखा ओ पारस आजा दरस दिखा पाज चम जम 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 आजे गुंडिरू आतों में भी पगले के आर्दी करो ओ साथ विरारती सिरी दिन वानी यानक चलगी मौच सुखे तान आथ विरारती बाहु बन जानी करित बज्या हूँ प्रेमोच गान अजिन्वीए बाबा तेरी हार की करों आतों में भी पगले के आर्दी करों दुंडिरू पाजे म जम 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 आजे बातों बोग जम जम करें पुलक सागर्ज महाराज, हाज थारी आरती उतारू आरती उतारू, हारती उतारू, हारती उतारू इसे पिर्चे सरसाज, हाज थारी आरती उतारू पुलक सागर्ज महाराज, हाज थारी आरती उतारू जूँआ है एक जूँए अब स्या नंकर यूऊरी आख रंगमा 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 दे गुरु आरा इन रंगमा रंगयो रे आया मंगल दिने मंगले अबसर आया मंगल दिने मंगले अबसर आया मंगर दिने मंगले अबसर पत्वीमा, पत्वीमा थ्वारे, उनाच दयो रे, उनाच दयो रे पुरु पारा ही दंग्मा रंग्यो रे रंग्मा, रंग्मा रंग्मा रंग्यो रे सब्सक्लों ते हम अनुह Virus आपर्मा रंग्यो रा मंग्मा रम यो रिक वारप mercury मांग्मा रम रंग्मा, वार्र माम राम भेम्मा तय मतने करें, यो मतने क्वीमा राख माम्मा मेरी तोवा तंक उड़ गई रे हाँ मेरी तोवा तंक उड़ गई रे जाक्स गुरू नल्च गिला मन्न मेरा किला जाक्स गुरू नल्च गिला मन्न लल्ले राकिला मेरी तोवा तंक उड़ गई रे मेरी तोवा तंक उड़ गई रे बेड़ी पोपा हरुक उलगाई दे बेड़ी पोपा है। गुड़ गई दे वे तो तंग गई दे गुड़ गई दे बुलक साकर्ण महाराज आज तारी मारती उताओं आज थारी हारती उताओं मारती उतारो तारी उतत निहाओं मारती उतारो तारी मुर्ण तरी हारो इसे युपिर के चार्ण साथं आज निहाओं तारी आज थी हारू मुलक साकर्ण महाराज आज तारी आज थी हारो अद्धिन माहाँ में आधिपारी आर्भाड कि अर्फप उधार कि मु मुझे आर्षब शुक्षप निमानाज की कि र्राइब शुद्याँ और माहाँ है एकने हातों में पैदा हुई इस पुर्जा की और पुरा इन्हान कहने करेंगी। हातों को एक दूसरे से बज़ारे कर जो उजा उजा करूनी है। ये उजा पतुराज मां के लिए करते हुए। जो हातों के मांज़र के आपकी साले की मायरा आपकी शरीत से बहार हो रही है। इसका इन्हान करेंगी। आस उन्हान करेंगी। झारे करेंग एक दो gefथमां करेंगी। झालतों कित तर्ह जाओं को with वीजा थे लेंगञ चैंगान घु Acadening को एक ख már जात्मां हुँ ह田 GREG मैं इतना बंटा किरा है, का बंटा किरा रहे हुओ हाँ अगले अगला अगला गुश्राइक अगला के तो अगला है आगए दूजरा आ गए सच्छन पीछे बैठ गये अगला आगे वावान उंदुरावान जाब होता है और गारा राम मेरे स्थाथ में पुलक सागर की स्री गुरु देव पुलक सागर की कौरब पोन कहानी कहानी इतनी छोटी सब्सक्राइब के अगिशार अगर की परजनात तिरे दंकर कीए परजनात तिरे दंकर कीए परजनात तिरे दंकर कीए lamento is परजनात तिरे दंकर कीए परजनात तिरे दंकर कीए बीगब चंद्र के उत्री बतने की गुसम हम आता हरा की रोगानी इतनी चोटी उमर में गुर्वर कितनी गर्षी घारी घारी जी गुरु ने जी गुरु ने में तुला के जा गरी की जी गुडु देव इक पुना किसा गळी की गराद भूर ताथी गान ऑठी इतनी चोती उमर उतनु गधरिक उतनी गधरिक इपरिक खूरु दगी कर दो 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 कर में आद्गर की एफ गरती तू पिल्पी जांकिन जानी इतनी जोटी उम्र में को ने को पातो है कितले जहरे अज़कल टुन कर रहा हैं आज कर ने जा रहा हैं आज के सनातक को जिसे नाम दिया है पारशी पुलक सागर मा सरश्वती की वंदना करते हुए आज के इस कारिकम को प्रारम करूँगा हे मा सुनने वाले को सुनने की सक्ती देना सुनने वाले को सुनने की सक्ती देना तेरे नाम को लेकर आज इस कारिकम को शुरू कर रहा हूँ मा मुझे आशीरवाद दो कि मैं जिन धर्म की प्रवावना कर सकूँ मा मुझे आशीरवाद दो कि मैं जिन धर्म की प्रवावना में चार चार लगा सकूँ शरश्वती नमस्तो भ्यम वर्दे कामरूपणे नाटक आरम करिश्यामे शित्रभावतू में सदा शित्रभावतू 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 सुछ से जुत्रभावतून पुलक सागर जी खुर्वर साभु आदम चलो चलो सब चलो पे जा रहा देखेंगे लो पन भावी नजारा पन भावन है मन्दावन चलो पे घुडा ये भन है मिरा लाव चन्दों ब्रवुता है ना मुझा आदे हो जो दी पजलाए होता है उसके जीवन में जाना होता है उसके दीवन में जासा नो देता वो मन चाहदान है यहाँ बाता बरावन है इसकी दोवे हो आई जो गुरुवर चाहए खुश्या देने भिग है धायदो कुल खुश्या से सावे ही भगतों कमुँद पुल कुसाजर जी गुरुवर का हुए आदमन जोर दार तालिया बजाईएगा आईए भाईयो इस नाटक को मैं प्रारम करो उससे पूर आपको कुछ जानकारिया देदू पुझ गुर्देव का गिरस तवस्ता का नाम पारस था पुझ गुर्देव का एक नाम नहीं तीन नाम थे अभी तक आपको यह जानकारिया नहीं मिली होगी पुझ श्री तीन नाम से जाने जाते थे एक तो था पारस एक था गुर्डू एक था डाई उनके पिताजी उन्हें गुड्डू कहके बुलाते और उनकी दादी उन्हें डई कहके बुलाते पारस उनका नाम था आपने जन्म तिदी 11 मई 1970 में धंतरी ग्राम में आपने जन्म लिया धंतरी ग्राम 36 गड़ के एक जिले का नाम है धंतरी वहाँ आपने जन्म लिया और आपकी माता का नाम गोपी भाई और पिता का नाम भीकम चंजी था और ये बात जानकर आपको बड़ी मन में लगेगा कि पूझी स्री एक बरस के थे और एक बरस के बाद ही उनके पिता इस दुनिया से विदा हो गए थे माने लार पाल कर उन्हें बड़ा किया संसकार दिये पढ़ाए भाईयों ने उन्हें और पढ़ा लिखा कर एक दिन उन्हें धर्म के मार्क पर हुआ है अच्छर विद्या सागर जी महराज की किरपा से उन्होंने धर्म के मार्क को श्विकार किया भाईयों आपकी लोकिक सिच्छा बिये है आपने बिये किया हुआ है और 27 माई 1993 में आपने परम्पुझे आच्छर स्री विद्या सागर जी महराज के चर्णों में जाकर आपने ब्रह्मचर व्रत को धारन किया ब्रह्मचर व्रत परम्पुझे संतिस्रो मनी आच्छर स्री विद्या सागर जी महराज के चर्णों में जाकर आपने ग्रहन किया और 27 जन्वरी 1994 में आपने ग्वालियर के गोपा चलतीर छेत पर एलग दिच्छा को धारन किया ग्वालियर में आपने 1994 में एलग दिच्छा को धारन किया और एलग दिच्छा के बाद 11 दिशंबर 1996 में यानि दो वर्ष बाद आपने मुनी दिच्छा को कानपुर में अनंदपुरी में आपने मुनी दिख्षा को धारण किया आप तीन भाई थे एक बेन थी बड़े भाई का नाम संतोस था चोटे भाई का नाम संजा था और स्वें का नाम पारस था और बेहन का नाम था क्या था मौसी आँ याद है तुम्हें सशी बेहन का नाम था यानि तीन भाई एक बेन थे और एक साल बाद आप धंतरी से पिंडरई आ गए पिंडरई के बाद आप बरगी नगर में भाई की सर्विस लग गई और वहां जाकर आपने अपना बास किया बस हमारी कहनी यहीं से प्रारम होती है यहीं से ले चलते हैं पारस से करें उनकी मुख मुद्रा को देखा एक माई को देखा हमने गोपी भाई को देखा इसके तो लड़का ही होगा हां तुम ठीक ही कही रहे हो बहें जी मुझे भी ऐसा लगता है दूसरी सकी जाती है बो भी आपस में चर्चा करती है कि इश्वार भीकम चंजी गोपी मा के यहां लड़का हो गया लड़की आपस में चर्चा कर रही है अरे ओ सिता बोल गिता मैं अभी गोपी भाई की यहां से आई हूँ मुझे उनकी मुख से देखते हैं कि उनको लड़का ही होगा अंतु थीक कहती है मुझे आईसा ही लगता है उनके यहां लड़का ही होगा तीसरी सकी भी आपस में बात कर रही है चर्चा कर रही है और कह रही है अरे ओ सुनो चले भी भाई बोलो इमारती भाई आपस में चर्चा चली रही थी एक गाउं में चाची थी और वह चाची जो वात के दे वो सत्त हो जाती थी चाची ने अगर गाउं में कह दिया तुम्हारा काम हो जाएगा तो काम हो जाता था और वह चाची से पास लोग आते अपनी समस्या रखते और चाची से पूछते चाची जैजी नेंद्र चाची जैजी नेंद्र बोलो बेटे कैसे आना हुआ चाची जी मुझे ना एक शंका का समाधान चाहिए था पुछो ना क्या बात है हमारी जो दुकान है ना चलती तो अच्छी है पैसा भी अच्छा आता है लेकिन पैसा तिकता नहीं है घबराओ मत मैं नमोकार मंतर का जाब देती हूँ मैं तुम नमोकार मंतर का जाब करो सब ठीक हो जाएगा आपकी दुकान अच्छे चलेगी चिलता मत करो अच्छी तू चलेगी ना लेकिन हाँ बेटी अच्छी चलेगी तुम विश्वास कर नमोकार मंत्र पर नमोकार मंत्र पर जै जिनेंद्र जै जिनेंद्र चाची जी अरे जै जिनेंद्र कितने बाद आई हो हाँ क्या करू बोलो क्या बात है अरे मेरी सांस है ना बहुत कीट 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 करती है मुझको कुछ तो उपाय बता हूँ ना एसी बात है? हाँ इतने सी बात? हाँ अरे गबराओ मत तू बक्तंबर का पाट पड़ो उसका पानी पिऊ अब आपके साथ ठीक हो जाएगी ठीक है असर तो होगा ना? हाँ बिलकुल होगा करके तो देखो ठीक है चाची कह रहे हैं के पाने तुम पिऊ या सास पिए हाँ सास को सास को दे दो पिने को जैजी निंद्र चाची जैजी निंद्र कितने बात दिनों आ रही हो? हा चाची क्या करू मेरे पति मुझे रोज मारते हैं पेर इसका उपाएथ घबराव ओमнаमासित टेबै का जाप करो तुम्हारा पति कभी नहीं तुमको मारेगा काफ़ कर करेगा, करेगा, बहुत करेगा, ठीक है, चाची जी, बोलो, क्या बात है, एक मन में शंका है, पुछो ना, क्या बात है, इमर, चाची जी, अपने वो गोपी बाई ले ना, हाँ, उनके लड़का हो गया है, लड़की होगी, अरे, यह भी कोई पुछने की बात है, गोपी बाई के याए, तो लड़का ही होगा, मैं, मैं, मैं सिर्फ चाची नहीं, इस गाव के चाची हूँ, मैं जो करती हूँ, वो सब चाची ने भी कह दिया कि लड़का होगा लेकिन गोपी बाई और उनकी सास बैटे बैटे गोपी बाई तो शूटर बोन रही थी और सासुमा बैटे बैटे सब्ची बिनार रही थी और गोपी बाई बैटे बैटे अपने काम में कुछ नहीं बस शूटर बुनने का काम कर रही थी लेकिन भी कमचंजी थोड़े कलक सुवाव के थे वह आये और उनकी इंट्री हुई क्या तुम्हें जरावी शरम नहीं आती? मेरी मा यानि तुम्हारी सास बैटे बैटे सब्ची काट रही है अरे बेटा मैं तो उसे बोल रही थी पर मैंने तो मा से कहा था पर ये है कि सुन्ने को ही तयार नहीं सारा कम खुद ही कर रही है हा मा तुम्हारी ही लाड़ पैर नहीं से फिगाड़ के रखा है नहीं नहीं अरे बेटा नहीं अरे बेटा ओ तो मुझे बोल रही थी पर मैंने उसे कहा नहीं कर देती हूँ मा तुम्ही कुछ काम नहीं करने देती हो अरे तुम्हें पता नहीं उसे कौन सा समय है इतना सुनते हैं सरमा के चले जाते हैं कि समझ गए कि इस वक्त काम कराने की मा को आवस सकता नहीं है लेकिन दूसरे देन सासु लेटी होती है और बहु पेर डवा रही होती है बहु सेवा कर रही होती है और भीकम चंजी का आना होता है और भीकम चंजी आते हैं देखकर वड़े प्रशन होते हैं आज तो मेरी माँ बहुत खुश होगी उनकी सेवा हो रही है जब उनकी सेवा होती है तब हमें बहुत अच्छा रखता है और शेवा करते चले जाते हैं लेकिन वही समय भी नजदीक आता है जिस समय की जब को प्रतिक्षा है कि धंतरी नगर में कि बालक का जन्म कब होगा और उस बालक का कि इतने लोगों को खुशिये जरत दोनों हाथ उपर उठाईए तालियां बजाईए पारस का जन्म होगा और पारस का जन्म होते ही खुशिया मन जाती है और कैसे खुशिया मनती है और जन्म होता है सारी और जन्म होता है माँ बच्चे को खिला रही होती है कभी सकीया फिर आती है और आकर कहने लगती है अरे गोपी बाई अरे गोपी बाई कहा है तुम्हारा लला अभी मेरा लला सोया है तुम सब जन्म बात में आना लला की सुने की करना नहीं कोपी बाई सबको निकालती है बात में आना अभी मेरा लला सोया है तुम सब बात में आना और पीचे एक सकीð छुप जाती है और दीरे से दरबाजा खोलती है और सब को भुला लेती है आजाओ, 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 आजाओ सारे लोग आजाते हैं तम्मा कहने लगती है तम्मा कहती है डूल यो मतिना डूल यो मतिना जब यो मतिना लगा अभी अभी सोय जग यो मतिना जब यो मतिना लगा अभी सोय जगा यो मतिना लगा अभी सोय जगा है पीमा का अरज करते है। कुई जो रुष दो ली ही लइयो मचिना। जो रों से, जो रों से डोर खिल, यो मतीना हल्ला अभी-अभी जो रजग, यो मतीना जट यो मतिना, यो मतिना, जट यो मतिना, यो मतिना लला अभी अभी तो यो हट यो मतिना, लला अभी अभी तो यो हट यो मतिना गुशे लुशे ठाइ抗िस्टटें, प्रॉले के लुशे साले के लुशे साले के लुशे के लुशे गवी आपी cha में हमतीन झाला अबी आपी ₌ भी रखेद गाऊ धियो मतीन लब आपी सुरी को मतीन झाला अबी आपी सुछ गाइ यो मतीन आखे तुम मेरे लाल को ले ही आई मैंने आरे कही उसे नजर ना लग जाए मुझे नजर का टीका तो लगाने दो ला ला मुझे दा मुझे दा मुझे दा आरे थीरे से बीता अरे लाला, अरे वीकम चंजी, बदाई देने चला है वीकम चंजी को, चला चला बदाई, लाला बदाई हो, बदाई हो अरे लाला, अरे वीकम चंजी, बदाई देने चला है वीकम चंजी, बदाई देने चला है सभी बोलेंगे मेरे साथ, बदाई हो जोर सबने बदाई हो, बदाई हो, बदाई हो, लाला आज तो बड़ी खुश होगे, आप के आप पुत्र हुआ है सो तो है, आज तो खुशी का ठिकार, तो पूरे गाउं को जीवन कराओ, जरूर जरूर पूरे गाउं को जीवन कराएंगे, मिठाया बाटेंगे, खुशी मनाएंगे पूरे गाउं को जीवन होगा, सुनो, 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 सुनो जोजन की दिवस्ता, अपने अपने घर पे रखी गई हैं कि अब बताो लाला के यहां बच्चे का जन्मगा ड़ाई लेना चाहिए के नहीं बोलो ना जोड से लेना चाहिए? तुम लोग इतना धीमे बोलते हो बदाई लेना चाहिए के नहीं तो बदाई देना पड़ेगी आझ क्या दोगे ऐसा नहीं बूलना पड़ेगी आज तो बदाई का अउसर है और बदाई तो देना चाहिए कैसे हाँ मापने बेटे को लेती है आ आ बेटा तुझे मैं सीने से लगा लू इतना सोना है मेरा लाल इतना सुन्दर है मेरा कनया कहीं इरे कनया को किसी की नजर न लग जाए आओ मैं इसकी बलईया उतार दू मैं इसकी नजर उतार दू और कहने लगती है क्या कहती है एक ही सलब में गात चाल का आग रहा है जोडाा डहन दिलेदी आगा फ्रीजी के मुचा राहे मीन लाल से तो सारा जग जिर मिलाए जू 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 ये शुधा का लंदिलाया ती जिता मुझाला दे मिर लाल सोतो सारा जग जिन मिलाए रांच ठंडी ठंडी हा दाके सुलाए भोर गुलादी पलके चुंदी जगाए पुशोदा कानंद लाला पुरिज का उजारा है दिर लाल सोतो सारा जग जिन मिलाए जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज हुआ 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 कुछ नामो कॉल पॉट्गों आखे देख यहाँ हुआ आदे मेहीड ने के तेमा ने हुआ हुआ जुँँँँँँँँ जुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ तिरे लिए कैसे कैसे सबने सजाए जीरे लाल सुतो सारा जड़े जिल मिलाए यशोधा तानंद लाला बेविता उजाला है मेरे लाल सुतो सारा जड़े जिल मिलाए मा अपने बेटे को देख रही है सजाती है सवारती है स्कूल के लिए तैयार करती है और बड़ी बेंच सशी को बुलाती है सशी आई मा कहा हो क्या बात है मा सुनो इसे स्कूल छोड़ के आना और सुनो अच्छे से ले जाना कहीं कोई शरारत न करते जी मा और अच्छे से वापस भी ले आना जी मा आप चिंता मत करो देखो ये बहुत नाजुख है ले जाना इसे अच्छे से ठीक है मा सुनो इस बार तुम अच्छे मार्क से पास हो जाना लेकिन मा मैं हमेशा अच्छे मार्क से दिल किन दिदी मैं हमेशा अच्छे मार्क से पास होता हूँ और अच्छे से मार्क्स मिलाना तो अच्छे नमबर आएंगे ठीके ठीके दिदी मैं जाता हूँ आओ मैं तुम्हे स्कूल शोड़ती हूँ स्कूल चले जाते हैं स्कूल लगता है और सबसे पहले और स्कूल में पढ़ने आ रहे है जै कुमाल जी साथ पेस्टी आओ आओ पढ़ने आओ पहले ऐसे दुबले पतले दिखते थे बेटो बेट जा इसके बाद आ रहे है अजिस सहा आईए इसके बाद आ रहे है भारत तोशी इसके बाद आ रहे है इसके बाद आ रहे है तीपर बोरा इसके बाद आ रहे है पीछे जावर से बाव लीकर इसके बाद आ रहे है और इसके बाद आ रहे है प्रिंका भावी इसके बाद आ रहे है राम कटोरी इसके बाद आ रहे है सीता इसके बाद आ रहे है गीता इसके बाद आ रहे है रहे है रस भरी रस भरी और इसके बाद स्वेम पारस इसकूल आते है आगे आके बैठ जाते हैं बच्चे सरारत करते हैं एक दूसरे को कागर्ज मारते हैं जैसे इसकूलों में चलता है इतने में पता चलता है कि लाश टीचर आ गए सारे बच्चे सांत हो जाते हैं जैसे ही क्लाश टीचर आते हैं सारे बच्चे खड़े हो जाते हैं सबसे पहले मैं तुम लोगों की अटेंडेंस लगाऊंगा कालू राम ओम गुरुदेव काली चरान खाले हो जाते हैं पुरा है बसता कोई ले जाएगा क्या इसके बाद राम लखान ओम गुरुदेव काजुमाल ओम गुरुदेव पारवती ओम गुरुदेव शरस्वती ओम गुरुदेव लोकी ओम गुरुदेव जलेभी भाई जलेभी भाई कचोणी बाई ओम गुरुदेव थेपला बाई ओम गुरुदेव लटूरी तुमारे दू दात के चुक्रा खा गाए लटूरी बाई ओम गुरुदेव पैनी तुम लोगों से कुछ प्रश्ण पूछूँँगा बिल्कुल ठीक ठीक उत्तर देना ठीक है मैं तुमसे कुछ प्रश्ण पूछूँँगा ठीक ठीक उत्तर देना खड़े हो जाओ बताओ गठना में क्या अंतर है गुरुजी हमारे स्कूल में हमारे स्कूल को आग लगी यह हो गई गठना और आप उसमें से जिंदा बज गए यह हो गई दूर गठना ऑँ जट रहे हैं लेकिन हम आप से सीख रहे हैं यह आपका ब्रह्म है चट चट बंटड़ारी यह स्कूल ख़ड़े बचाओ तो मस्ता कोई ले जाएगा तुमारा उतार के नीच रख़ड़े बचाओ ख़ड़े बचाओ पांसो टबबे की गाड़ी अगर बारामती स्टेशन से पांच मिनट में निकलती है बताओ मेरी उम्र क्या होगी पचाओ साल सवास बेटा सवास तु बहुत होनार बच्ची है बेटा तुझे कैसे मालूम पड़ी मेरी उमर पचाओ साल है हमारे महले में एक पागल रहता है उसकी उमर पच्चीस साल है आप पूरे पागल है कि आप पूरे पागल है इसलिए आपकी पचास साल है एक खड़ी बचाओ चाता क्या लेकर आईयो चार महने बाद बारिश आएगी इसलिए मम्मी ने चाता दी दिया है पारश तुम खड़े हो जाओ बेटा ये बताओ परमेश्टी कितने होते हैं पाच परमेश्टी होते हैं कौन कौन से अर्यांत सीथ आचार्य उपाध्याय और सर्वसादू शवास शवास बेटा आज मुझे बिश्वास है आज तेरे गुरू को तुछ मेर गर्व है अब बिश्वास के साथ क्या सकता हो तू अपने गुरू का नाम रोशन करेगा अपने गुरू का नाम और उपर ले जाएगा शवास शवास बेटा जाओ एक के संगे एक फिरी गुरू जी जाओ गुरू जी जाओ गुरू जी के उमर कंद बादे भी चक्तर साल बताने से जाओ गुरू जी तुम्हें भी आई है जाओ अरे आदा घंटा हो गया पारस अभी तक लोट कर नहीं आया एई इधर आओ देखके आओ पारस अभी तक क्यों नहीं लोट के आया गुरू जी वो तो क्रिकेट खेल रहे है बुला किलाओ उनको सब को बुला किलाओ मैं कमें गुरू जी रुगो वई पारस तुम तो पढ़ने में इतने अच्छे हो अच्छे नंबरों से पास होते हो आज तो मैं कुछ नहीं कह रहा हूं लेकिन अगरीवाल तुमने कोई गलती की तो मैं तुम्हारी शिकायट तुम्हारे घरवालों से कहूंगा आज के बाद कोई गंती नहीं होगे घरवालों ठीक है बेट जो यहां इधर आओ तुम्हारे अच्छे की घंटी बसती है और सब्सक्राइब शुट्टी हो जाती है बिल्कुल क्लास ही लगी है और इसके बाद धीरे धीरे हम और आपके यहां जो तुम्हार आता है रक्षा वंदन का बेन हातों में राकिए मा बाई अभी पारस अभी तक आया नहीं अरे यही कही गया होगा आता ही होगा बस पाच मिनिट उसको याद नहीं आज क्या है अरे उसे पता होगा आता ही होगा क्या मा, उसका हमीशा का है अरे लो, आ गया क्यो रे, कहा था तू मा, मैं तो क्रिकेट केलने गया आज तुझे पता नहीं, क्या है, कौन सा दिन है पता नहीं मुझे भूल गया ना, आज रक्षा बंदन का दिन है हाँ, तुब बांदो राखी मैं नहीं बांदने वाली अभी, मुझे नहीं बांदने प्लीज दिदी, बांदी जे ना अच्छा सौरी चलो ठीक है, अभी बांदी देती हूँ पैन जाती है बड़े भाईया, संतोस आते है और मजले भाईया, संतोस भी आते है और रक्षा बंदन का वह तुहार कारम होता है Start Start बेहना ने भाईय के कहलाई से प्यार के कहलाई से प्रह्र ऑचकों कारे बासी सम्झा दोग्थ जिएकुर नेग्यास कर Arctic según o records जिएकुर नेग्यास कर झीम मिल एक्रके साथलों कि झीम एक्र neighborhood खाताफ धर्ड़ एरेख कर आग बंदरता में जो पंधिया है मंता में खशोदा उन्या है वो पोर नहीं जिंजा आपोई यो तुमेरा राजा आधिया है में लो डाने बनने खशोदा के लाइसे यार बंदर बीशिए कोने के लिए के लाने के जिया Are बाल शुः और उपन को पार beef, मिना जड़ी जड़ी दो करता हुआ। महनाने भाई की कल आईसे महनाने भाई की कल आईसे जल्वान प्यार के str keer का सिस्ञादन द्रेशन की दौरीशे द्रेशन की दौरीशे सिञाद檬न हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है संजय और पारस अपनी बेहन को बहार देते हैं बेहन को दिलवाओ उनको नहीं देना है तुम मत उनको से दिलवाओ बेहन को हां कुछ जेम में हो तो तुम अपनी जेम में से भी मिला सकते हो हां ऐसा नहीं दूसरे का माली तो ए विलो पांसो को निकालो अना चलो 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 दी करो पड़ा पड़ा और गिप्स दी जाती है और भाई चले जाते हैं फेकिल को यह तुमइन अपने पास को सभाल के अगेक्र यह हूआ इदार आचाव विद्या सागरजी महरापिन म्हाराज का संग वर की लगर में आता है जैका यह गुर्दय मं का जैका यह गुर्दय मं का इगitel का पर श्यहकर अजुरत अचार स्री का संग आता है और पारस बहुत जाते हैं पढ़ने वाला भी एका लड़का अचार स्री के संग को देखता है नमोस्तु गुर्देव नमोस्तु गुर्देव लेकिन नगर में खुशिया मनाई जा रही थी जैकारा लगाया जा रहा था जैकारा गुर्देव का गुर्देव मंगला चरन हुआ प्रस्तुत किया गया जलो पांच कर लो तुम तो जो नहीं हाए तुम जो नहीं हाए तुम ओह लुट करो एक पीछ मार्यों एक पीच हां चलो हां स्टेड कर तुम तो 5 4 3 2 1 है गजब का असर गुरुवर की नजए जिस किसी पे भी आई मज़ा आगया है गजब का असर फुरुबर की मज़र जिस किसी पे भी आई मज़ा आगया खुशियों की हुई दर साथ वहा राशनी जग मगाई मज़ा आगया मेरे गुरुबर पुलकी तुमने देखी जलकी जिदगी मुस्कुराई मज़ा आगया घच्छने दुलकी जिदा समय आगया तुमने देख फ्जयों की तुमने दो एफ किसी जिदार पुल Attack लुत बयां कि डपकी अञबान कि लुत बयां दूलती नख दिआ बयां कि रुई कर दितने कामान कि कि टैने को बाता कि लिए ए ए इस हूंग तोई assessments कि लिए === कि लिएटनी सब्सके साल कि लिएस तोई ए इस ह hänell कि लिएसे हुन ौ송 झाल झाल हाथ जोड़े नर्मन करते आए तेरी शर्णों में शीष जुकाए तेरा दर्शन बड़ा सुखदाई मन आशों की जोत जलाए मन जीवन की आरज पे हरवन मेरी आँखों में तेरा दर्शनी शाम सबेरे शाम सबेरे हो तो बेपुलक गुरुवर तेरा नाव दीवाना तेरा दीवाना तेरा धिवाना तेरा धिवाना तेरा रहो गया खुले आम भाईयों क्या आप विश्वास करेंगे कि आपके याँ बहुत महगे महगे कलाकार आते होंगे अपनी पूरी टीम लाते होंगे ये बच्चे मेरे पास चार वजे आते है और रात को आठ वजे नातक करने के लिए तयार हो जाते है आप विश्वास ना करें मैंने इने प्रोशान दिया है पहले तु बच्चे तयार नहीं हो रहे थे बुले नहीं मंच पर आकर बेचती नहीं हो जाए मैंने कहा तुम चिंता मत करो जुकती है दुनिया जुकाने वाला चाहिए होता है नातक करवाने वाला इन बच्चों के लिए एक बार दोनों हाथ उठाकर जोड़ दार तालिया बजाए आचार विद्या सागर जी के प्रोशन सुनने के लिए नर्वनारी दोड़े दोड़े चले आए नमुस्तु नमुस्तु गुतिर नमुस्तु गुतिर नमुस्तु उन्होंने अपने हाँ से समाला और नेरेदम किया आचा स्री के स्री चर्णों में ये ऐसे संत जिने नमते उरका कंदन खो जाता है ये ऐसे संत जिने नमते उरका कंदन खो जाता है जिनके चर्णों में अंगारा आकर चंदन बन जाता है शीतलता इतनी मिल जाती तन ये तन में हो जाता है इनका बंदन करते करते खुद का बंदन हो जाता है हम दोनों हाथों को जोड़ करके पुझ श्री से निवेदन करेंगे कहें पुझ श्री अपनी मंगल मई दिव मई तेजो मई वानी से हम सबी को लाभान वित करें नमोश्तु गुर्वर, नमोश्तु गुर्वर, नमोश्तु गुर्वर ग्यान सागर जी महराज की, आचार स्री धर्म सागर जी महराज की, आचार भगवाल जेन धर्म की, आचार स्री विद्या सागर जी महराज की, प्रिये बंदुओ, हे भब कल्यार चाते हो, तुमिना दिगंबर मुनी बने हुए, कल्यान अशम्ववव है शंशार मेरे कर शंशार की साधना नकतों कर सकते हो लेकिन बेराभ की साधना करने के लिए दिगम्रत को धरन करना पड़ेगा अपनी आत्मा का कल्यान करने के लिए हे भक्त जनो अपनी आत्मा का कल्यान करना चाहोगे और इस इस्त्री परियाई से अगर तुम्हें मुक्त होना है तो धर्म ध्यान से लगो मायाचारी से दूर रहो और अपने कल्यान की भावना बाहो ये बात मिश्यत्मान के चलना अगर तुम धर्म ध्यान से लगी रही तो स्वर्ग परियाय को धारन करोगी इस्त्री छेधन करोगी और स्वर्ग में देव बन के भुने मनुष्परियाय धारन कर अपनी आत्मा का कल्यान करोगी दिगंब्रत ही सनातन है, दिगंब्रत ही धर्म है, इस मार्क पर चल कर अपनी आत्मा का कल्यान कर सकते हो, ओम नमाहा आचार विद्या सागर जी महराज की सभी दर्दारी खड़े हो जाते हैं ए सौमी नमोस्तो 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 सब पढ़गाते हैं उस समय पारस मन में एक संकल कर लिते हैं कि आज अगर आचार सिरी हमारे यहां पलगते हैं तो मैं सन्यास को धारन कर लूँगा मैं आत्मकल्यार करने की भाव न रकूंगा बस संकल कर लेते हैं और स्वाक से गुरौवर उस दिन उनकी कुटिया में पलगते हैं गुरौवर आज मेरी कुटिया में आये हैं जलते पीरते तीरत पर मुनिगर आज में इस उप्तिया में आई है इस प्राइब तो चले जाते हैं लेकिन पारस मन ही मन विचार के करने लगते हैं मैंने संकल्प लिया है कि मैं अपनी आत्मा का कल्यान करूंगा लेकिन मैं घरवालों से कैसे कहूं कि मुझे आचार विद्या सागर जी माराज के चड़नों में जाकर आत्म कल्यान करना है कहना तो पड़ेगा ही रात को तस बजगाए ग्यारा बजगाए लेकिन किसी से कुछ बोल नहीं रहे है उस दिन खाना भी नहीं खाया मा सोचती है और कहने लगती है बेटा भारास क्या कर रहे हो हाँ मा कहो कितनी बेर हो गई अभी तक सोए क्यों नहीं मा मुझे आज नीन तक ही आ रही है क्या हुआ बेटा? कोई बुरा सपना? या कोई चिंता? क्या हुआ? क्या है तुम्हें? मा, आज आचारश्री के प्रवचलों को सुनने के बाद मैंने एक प्रण लिया था कि यदि आचारश्री के आहर हमारे चोके में हुए तो मैं सन्यास को धारन कर लूँगा क्या? ऐसा प्रण कोई लेता है क्या बेटा? नहीं मा, मुझे अभी संसार की दुनिया में नहीं रहना मेरा मन अब उप चुका है संसारिक दुनिया से, मैं इस संसारिक दुनिया में नहीं रहना चाहता हूँ मा मा की आउक से अस्त्रुधारा बैने लगती है बेटा यह तू कैसी बाते कर रहा है कैसी बाते कर रहा है तू सन्याज की बात तेरी मां का क्या होगा कहते हैं इस परवार से चार बेरागी हुए एक इनकी दादी मां देवमती हुई एक इनके जेष्ट भाई जैसागर जी माराज हुए और जब मा रोने लगी तो भाई संतोस और भाई संजय आते हैं और संजाने लगते हैं और कहने लगते हैं ए पारस यह तेरी उमर है क्या है देखना मा की तरफ यह मालू मैं तुमको यह कोई बच्चों का खेल लिये चल घर चल नहीं भाईया मैंने एक बार प्रण ले लिया सो ले लिया अब इस संसार में मुझे नहीं रहना तो पारस पारस पानों मालू मैं संयास क्या चीज है काटो के निखारों के पर चलने के बराबर आरों तुमने निरने कर रहे हो मैं तुमें कहीं ने जाने दूगा एक बार बच्चों का खेल नहीं है क्या 24 गंटे में एक बार ही भोजन करने मिलेगा परिदर चलना पड़ेगा क्या इतना तुछ सहर कर पाएगा भाईया तु सहिन कर सकता है सब भाईया अब बात काटों पे चलने की हो या फूलों पे चलने की मैंने एक बार सन्यास को अपने मन में धारन कर लिया तो अब मैं सन्यास को लेकर ही रहूँगा भाईया मैं सन्यास को लेकर ही रहूँगा कोई रोख सके को रोख ले भुकने का नाम नहीं ले रहे है मा तब भेना के रच्छा वर्मन का वास्ता देती है बाई ऐसा मत करो मैं राखी किसको बाढ़ दूंगे भाई दीदी मैं एक बहन की राखी को छोड़ कर जा रहा हूँ मुझे पता है पर मैं हजारों बहन की राखियां बन्धवाने के लिए और समाच के कल्यान के लिए जाना चाहता हूँ मैं जानता हूँ मेरी मा मुझे रोकेगी रो रो कर लेकिन मैं हजारों माओं के दुखों को हरने के लिए जा रहा हूँ मुझे मत रोको बहन मुझे मत रोको माओ मा की आख से आचु है भाई रो रहे हैं लेकिन भीया रुक नहीं रहे हैं मेरे लाल नहीं जाओ सौगंद तुझे मेरी मुझे इतना ना करें खाओ मेरे लाल नहीं जाओ मेरे लाल नहीं जाओ बढ़िया तुझे मेरे लाल नहीं जाओ आचल से लगा के तुझे जीबर तो मैं रोल हूँ आचल से लगा के तुझे जीबर तो मैं रोलूँ अपने इन आचल से ते चलनों को दो लूँ अपने इन आचल से ते चलनों को दो लूँ माता मैं तुमारी हूँ मेरी कोट सजा जाओ मेरे लाल नहीं जाओ मेरे लाल नहीं जाओ मेरे लाल नहीं जाओ मेरे लाल नहीं जाओ नाजों से तुझे बाला बलकों की चाया में नाजों से तुझे बाला बलकों की चाया में इतना तो दुलार किया तुम से तरी माचा ने तो लोगे पुकारेंगे मेलाल नहीं जाओ मेरे बाल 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 नहीं जाओ सोगंद तुझे मेरी मुझे इतना ना करता मेरे लाल नहीं जाए कहते हैं आचास्री के चर्णों में जाकर बैठ जाते हैं चर्णों में जाकर बैठ जाते हैं और बैठ जाने के बाद बढ़ाब करते हैं अत्यान करने लगते हैं एक दिन आचास्री से अपने मंग की वात क्याते हैं नमस्तु भग्वन हे आचास्री हमें मौक्ष मार्ग परी प्रसस्त करें हमें मौक्ष जैनेश्वरी दिक्षा प्रधान करें हे पारस बिटम ना तो देखो पारस के साथ कैसी है कि आचार विद्या सागर जी माराज से निवेधन किया लेकिन आचार विद्या सागर जी माराज ने कहा अभी मैंने तुम्हारी जो फाइल पड़ी है और फाइलों के जो पन्ने पल्टे मुझे लगता है तुम्हें अभी सन्यास की आवस सकता नहीं है तुम्हारी एक किट्नी है और एक किट्नी पर तुम कैसे सन्यास को धारन कर सकते हो यहां तो 24 गंटे में पानी चाहिए और बिना पानी के एक किट्नी वाला रह नहीं पाता इसलिए अभी तुम सन्यास नहीं बल्कि ब्रम्चे रवस्ता को लेकर भाईया राजेस के साथ आप अपनी साधना करें मन मार के पारस राजे इसके पास चले जाते है एक साल राजे इसके पास रहते है लेकिन मन में धारना थी कि आत्म कल्यार करना है सन्यास को धारा जब तक जीवन रहेगा मैं आत्म कल्यार करना चाहता हूँ भाईयो मैं माराजी से 93 यानि जब उनकी ब्रमचर अवस्ता में ब्रमचारी थे तब से मैं माराजी से जुड़ा हुआ हूँ विंड में आयते 1993 में तब से माराजी के चलणों से जुड़ा हुआ हूँ मैंने देखा है कि माराजी कई बार जब अस्वस्त होते हैं तो लगता है एकदम इतने बीमार कैसे हो गए और उन्होंने ये परवा नहीं की एक किड़नी होने के बावजूद भी आपने 1994 में पुझ गुरवर आचार पुष्वदंत सागर जी माराज स्री के सी चलणों में जाकर आचार पुष्वदंत सागर जी माराज की आईए भक्ति करें आचार पुष्वदंत सागर जी माराज के समक्ष आचार पुष्वदंत्यक्ताbands अपनी माँ तीन लोगों के साथ आचास्थरी के चैड़नों में आते हैं और निवेदन करते हैं एक माइक खोड़ा माइक रख़ा ला कमा पास चोड़ चोड़ और निवेदन करते हैं हे गुर्देव नमोस्तू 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 हे ब्रह्मचारी जी कहां से आये हो गुर्देव मैं आचारे विद्यासागर जी महराज जी का ब्रह्मचारी हूँ और अहमदाबाद राजेश जी के पास में अध्यन रत रहा हूँ वैसे मैं वर्गी का निवासरत हूँ, वर्गी का रहने वाला हूँ अच्छा, तो इधर भिंड आपका कैसे आना हुआप बस गुर्देव, आपके दर्शनों के इक्षा मन में थी एक्षा को प्यास बुचाने के लिए आपके समीप आपके दर्शनों के लिए आया हूँ जब आपकी जिनेंद्र मुद्रा को देखा, तो मुझे लगा कि अब मुझे यहीं सहारा मिल पाएगा क्या नाम बताया तुमने अपना? पारस गुर्देव तुम्हारा नाम पारस है, तो मैं पुष्पदंत सागर्त, मैं पारस नात बना दूँगा जी गुर्देव शन्यास की रा, देखो मेरा संग जो है, बहुत इस्टिक कानून है, क्या तुमने वापाओगे? जी गुर्देव, मैं जरूर निवापाओँगा तो ठीक है, तुम्हारे संग में रहकर साधना कर सकते हो, और अपनी मा को अपने घर बेश सकते हो मा ने हर कदम पर साथ दिया, और मा को बेश दिया, और संग में रहकर साधना करने लगे और सादना करने लगे सादना करते करते पढ़ाई तो आपने राजेश ब्रमचारी के आँ कर ली थी प्रत्मानियोग, कर्णानियोग, चर्णानियोग, रब्बानियोग आपने अत्यम कर लिया आचाश शिरी में देखा कि योग्षिश है एक दिन बुलाया पारस नमोस्तु गुर्देव, नमोस्तु मैंने देख लिया दो महिने के अंत्राल में तुम बहुत योग्षिश हो और मैं चाहता हूँ कि तुमारी एलग दिख्षा करा दू गुर्देव, मेरे लिए बहुत सो भाग की बास है गुर्देव चीक है मैं यहां के ट्रेस्टियों से पूछ लू यहां कोई ट्रेस्टि बैटे के मंदर के कोई है क्या, बैटे क्या आजाओ इदर मंच पर आओ ट्रेस्टि जो भी है मंच पर आए, समाज अचाहा स्री आप से कुछ पूछेंगे आपको जवाब देना है आजाओ यह मंच पर हाँ एक दो लोग समाज के और प्रुवत आजाए कोई भी जो समाज के और हाँ आजाओ एक दो लोग और कोई आमदर साब आओ आओ अबे भाईया आजाओ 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 अबे भाईया जल्दी आओ पटापट टाइम मत लगाओ हाँ बेवा भीया और कोई है भारत दोशी साहब आजाए मंच पर बस बस अब जाता ने आईए आजाए दो चार लोग बस तब आजाओ दिने समाज के लोगों से पूछा कि हम गौलियर समाज के लोगों से पूछा कि हमें आपर दिख्षा देना चाहते है आईए आजाए सिरी ने पूछा मैं हलो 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 मैं तुमार यहाँ दिख्षा देना चाहता हूँ क्या तुमार रस्विकती है महाराज यह तो बड़ा उतित कारी है हम लोग सब हम लोग सब तयार है तो ठीक है अब दिख्षा की तयार की जाए ठीक है समाज को आदेश दे दिया समाज तयार हो गई और समाज जैसे ही तयार हुई कुरसी का है प्लास्टिक आले और समाज अप यही रेना यही रेना सम यही रेना और बिठाला FREE हुआर बिठाले के बाद मेला तिलक लेकर आती है माला है माला तबेले माला लेकर आए हमारे टश्टी कान दिशार्थी को माला लाइए टेस्टिकरों को माला तै आईए माला पेना है आगे शाका ब्रवेट्षिकिशादे चाके पुदाओं दिदलेगाओं चाके पुदाओं दिदलेगाओं आगे रहादे में दिद्दाओं का आजे यहादे में दिद्दाओं ये रूजल पतादे मुने बर्पतादे धजाके इस आज़ो दिद des चाके पुदाओं दिद्द्दाओं दिद्दकलेगाओं आज़े यहां जेमे प्रीक्छा है तो पैथे क्षाकी को सजाया जाता है वो इस लिए कई माया मुं में बखखना जाए अगर बखखता है तो जन्यास नहीं लेगा इसलिए पहले सजाया जाता है, गोद भरी जाती है आमदार साथ इधर आओ और हमारे आमदार साथ गोद भरते हैं तिछारती की आम निकालो क्या है? अभी गोद में डालो आईए अभे भाईया अभे नावा अभी गोद में जो भी गोद में जो भी गोद भरते हैं इस गोद में जो भी पैसा आता है दिछारती जिस तीर छेत पर चाहे जिस जगे चाहे वहाँ वह पैसा देता है ऐसा नियम है कि वह पैसा दिछारती अपने तीर तिस्तान पर किसी जगे मूर्ती रखवाता है किसी जगे कोई कार कराता है ये मैं चीजे छोटी-छोटी इसलिए बता रहा हूँ कि आपके दिमाग में राए कभी दिख्चा हो तो आपके दिमाग में बैटे की दिख्चा में क्या-क्या का रहोते हैं और इसके बाद इदर आजी ले लो सब ले लो एक ठाली में और महराज ने बिनौली निकाली गई अब इनको गोदी में उठाएंगे और बिनौली निकाली जाएगी सारे बच्चे डंस नर्त करेंगे चलिए बजर ना लग जाए पी, तुलाडे, निकाजरर, मुट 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 तरे मैन नजर ना लग जाए इस समय दिख्षा हो रही मुझे एक बात याद है आज तक आचार स्री ने कहा कि पारश से कुछ प्रश्ण किये आज मैं तुमसे पूछना चाता हूँ दिख्षा का मार्ग बड़ा कटिन मार्ग है दिख्षा पर चलना काटों पर चलने के बराबर होता है याद 24 घंटे में एक बार भोजन में लेगा उसी देम पानी लेना पड़ेगा अपने हातों से अपने केसों को उखारना होगा पदवियार करना होगा ना तुम्हें मोटे-मोटे दर्लब के गद्टे मिलेंगे ना तुम्हें ओड़ने के लिए सर्दी में रजाई मिलेगी अभी भी चाओ तो तुम अपने घर वापिस जा सकते हो अभी कोई तुम्हारा सन्यास पर पड़ा आगे नहीं बढ़ा है अगर तुम्हारा मन करे तो अभी भी तुम घर जा सकते हो नहीं गुर्देव एक बार आपके चरण को प्राप्त कर लिया तो आप और कहीं जाने की इक्षा नहीं आप ही मेरे सम्मेश विकर हैं आप ही मेरे के नार आप ही मेरे पावापुरी हैं आप ही मेरे सबकुछे गुर्देव और मुझे आपके चरणों के माध्यम से ही मौक्षमार को प्रशस्त करना है प्रभू तो ठीक है तुमने शंकल्ब कर लिया एक बार पूरी समाज से पूछ लो क्या मैं इनको दिख्षा दे दू बोलो जोर से अपने बेटा होता तो जो पगड़ी बंदी हुई है इसे आंदार साथ को दे दो तुमारे गणे में ये सुन्दर सुन्दर जो माला है है वह सारी उतार के फैंक तो सुमन वीत्या साथर के तंब्रमचारी खवल मन खवल वस्त्र की कांदी नारी कवल मं खवल वस्त्र की कांदी नारी जरत पूनि मां को करे चंदी लच्चिँ तुम्हारा ये रुपट्टा भी बिल्कुल तुम पर भारी हो रहा है इस रुपट्टे को भी उतार कर फैंक दो और तुम्हारी जो बन्यान है ये भी तुम पर भारी है इसे भी उतार कर आज से मैं पीछी देने का अधिकार जो है वो बोली के माध्यम से गुर्देव की बेहन सिस्टर रंजिना विलासपुर ने उस समय बोली ली थी और सास्त्र बेंट की और लोगों ने ली थी जो मुझे याद है और हमारे जेस्टियों ने सास्त्र बेंट किया हे गुर्देव अब मुझे जेनेश्वरी दिख्षा प्रदान करें कहते हैं कानपुर के वो आननपुरी नगरी में आपने जेनेश्वरी दिख्षा भी धालन की और वह दिन ता 11 दिशंबर 1996 में आपने अपने लंगोट उतार के भी फेक दे और आपने दिखंबर दो धालन किया फिर अचास्तियों ने कहा आज से तुम्हारा नाम मुने पुलक सागर महराज के नाम से तुम्हें दुनिया जानेगे और दीरे दीरे आप एक साल अरुन सागर जी के साथ रहे एक साल तीन साल आप तरुन सागर जी के साथ रहे धर्म की प्रवावना की और धर्म की प्रवावना करते हुए बारा मती आ गए और बारा मती आ गए तो ख़ले हो जाओ नाटक खतम हो गया घर जाओ आप नमोकार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक करना ना भूले